नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, इस वीडियो हम लोग UPPSC 2023 के लिए टोटल 200 सामान्य अध्ययन के प्रश्न देखेंगे और यह प्रश्न आपके आगामी exam PCSJ, RO RO, BO, APS सही जितने भी आगामी exam होने वाले हैं उन सभी के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होंगे। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आदित्य एल वन के बारे में यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, यह भारत का दूसरा सौर मिशन है जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा लॉन्च किया जाएगा। आदित्य एल वन को वर्ष 2024 में लॉन्च किया जाएगा। यह सूर्य की सबसे बाहरी परतों कोरोना और क्रोमोस्फीयर का अध्ययन करेगा। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वह सही है। केवल एक और दो, केवल तीन, केवल दो और तीन या केवल दो। इसका जो पहला स्टेटमेंट यह गलत है। यह भारत का दूसरा सौर मिशन नहीं बल्कि यह पहला सौर मिशन है और इसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन संगठन अर्थात इसरो जो इसे लॉन्च करेगा। इसे वर्ष 2024 में नहीं बल्कि वर्ष 2023 में इसे लॉन्च किया जाएगा। तो इसका जो दूसरा स्टेटमेंट यह भी गलत है और यह सूर्य की सबसे बाहरी परतों कोरोना और क्रोमोस्फीयर का अध्ययन करेगा। तो इसका जो तीसरा स्टेटमेंट यह सही है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। हम लोग थोड़ा जान लेते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के बारे में। तो इसरो की जो स्थापना हुई है वह 15 अगस्त वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है वह बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है। और वर्तमान में जो इसरो के चेयरमैन है वह एस सोमनाथ जी इसके चेयरमैन है। एस सोमनाथ इसके चेयरमैन है। आदित्य एल वन को P S L V XL से प्रक्षेपित किया जाएगा। P S L V XL से प्रक्षेपित किया जाएगा। और जिस प्रकार से जो इसरो का आदित्य एल वन है उसी प्रकार से एक मिशन नासा का है जिसका नाम पार्कर सोलर प्रोब है। पार्कर सोलर प्रोब जो मिशन है यह आपका नासा का है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तमिलनाडु, केरल, ओडिशा या आंध्र प्रदेश? तो इसका जो आयोजन किया जाएगा यह आपके ओडिशा में इसका आयोजन किया जाएगा। एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन किया जाएगा और यह इसका पंद्रहवां संस्करण है। और इसका जो आयोजन है यह ओडिशा के भुवनेश्वर में एक स्टेडियम है कलिंगा और दूसरा एक स्टेडियम आपका राउरकेला का बीजू पटनायक स्टेडियम। और यहाँ पर 23 से 29 जनवरी 2023 तक इसका आयोजन किया जाएगा। और इससे पहले भारत ने तीन बार पुरुष हॉकी विश्व कप का जो आयोजन है वह किया है। और भारत ने वर्ष उन्नीस सौ बयासी, दो हज़ार दस, दो हज़ार अट्ठारह और यह चौथी बार जो है इसका आयोजन कर रहा है वर्ष 2023 में पुरुष हॉकी विश्व कप का। और भारत ने 1975 में एकमात्र पहली बार जो है भारत ने इसे जीता था। और इस बार जो 2023 का जो आयोजन होगा इसमें कुल 16 टीमें भाग लेंगी, 16 टीमें इसमें भाग लेंगी। यहाँ पर एक फैक्ट आप लोग और नोट कर लीजिएगा कि जो पुरुष हॉकी हमारी भारत की है और महिला हॉकी है, टीम की जो जिम्मेदारी है, जो स्पॉन्सरशिप है, वो ओडिशा ने 10 साल के लिए करार किया है। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर एक तरफ राजवंश है, दूसरी तरफ राजधानी है, उसको आपको सही सुमेलन करना है। चोल वंश की जो राजधानी थी वह तंजौर थी। पांड्यों की राजधानी आपकी मदुरई थी। चेर की जो राजधानी थी वह आपकी वंची वंजी और पल्लों की राजधानी थी आपकी कांचीपुरम थी। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट किसके निक्षेपण स्वरूप हैं? हिमनद के, पवन के या भूमिगत जल के या इनमें से कोई नहीं। तो यह जो निक्षेपण है ये भूमिगत जल के हैं। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। अन्य जो आपका हिमनद है, पवन से कुछ आकृतियाँ बनती हैं, उनको आप लोग जान लीजिए। हिमनद से आपका ड्रमलिन बनता है, ड्रमलिन और एस्कर्स जो है वह हिमनद से बनता है। पवन से जो आकृति बनती है उनमें आपका छत्रक शैल है, छत्रक शैल, लोयस और बरखान, यह आकृतियाँ आपकी पवन से बनती हैं। नदियाँ आपकी हैं वह गार्ज और कैनियन बनाती हैं। गार्ज और कैनियन जो है वो नदियाँ बनाती हैं। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिशन मिसाइल प्रणाली के संदर्भ में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है इसकी आपूर्ति भारत को रूस कर रहा है और यह सतह से हवा मार करने वाली मिसाइल है। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वह सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है, एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली जो है यह भारत को रूस प्रदान कर रहा है। और इसका जो दूसरा स्टेटमेंट यह स्टेटमेंट यह भी सही है कि यह सतह से हवा मार करने वाली मिसाइल है। एस फोर हंड्रेड जो है एस तीन सौ का यह उन्नत संस्करण है और भारत और रूस के मध्य जो है यह डील हुई थी वर्ष 2018 में इसकी डील हुई थी और यह डील पाँच अरब डॉलर में हुई थी, पाँच अरब डॉलर में हुई थी। और टोटल जो है पाँच स्क्वाड्रन जो है भारत को रूस देगा और वर्ष 2023 के जनवरी फरवरी में जो है इसका तीसरा स्क्वाड्रन जो है वो भारत आ रहा है।
और इसकी जो रेंज है वह 400 किलोमीटर इसकी रेंज है एस फोर हंड्रेड मिसाइल की। आते हैं अगला प्रश्न लोग। इजराह प्रणाली के बारे में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। यह भारत में राजस्व कृषि प्रणाली का एक रूप था, इसे हुमायूं ने पेश किया था। इसमें आपको बताना था कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट है वह सही है, यह भारत भारत में राजस्व कृषि प्रणाली का एक रूप था। और इसका जो दूसरा स्टेटमेंट है वह गलत है, इसे हुमायूं नहीं पेश किया था, बल्कि बंगाल में वारेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ तिहत्तर में इसे पेश किया था। और इसके अनुसार राजस्व एकत्र करने का अधिकार सबसे अधिक बोली लगाने वाले को नीलाम किया गया था। इसमें आपका किसान, व्यापारी और दुकानदार जो होते थे वह इजरेदार को अपना किराया देते थे। तो इसका जो ऑप्शन ए है, केवल जो पहला स्टेटमेंट है वो आपका सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मैक्स चौदह सात किसकी अधिक उपज देने वाली और कीट प्रतिरोधी किस्म है? सोयाबीन की, चावल की, गेहूँ की या सूरजमुखी की? यह जो किस्म है यह सोयाबीन की है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है और इसे पुणे के अघोरकर अनुसंधान संस्थान ने इसे विकसित किया है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सही सुमेलित नहीं है। बेलम गुफाएं आंध्र प्रदेश, खंडगिरी गुफाएं मध्य प्रदेश, वराह गुफाएं तमिलनाडु, मौमलू गुफाएं मेघालय। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी खंडगिरी गुफाएं जो है यह मध्य प्रदेश में नहीं है, बल्कि यह उड़ीसा में है। और उड़ीसा में एक प्रसिद्ध गुफा और है उदयगिरी, यह भी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। बाकी सभी सुमेलित हैं। बेलम गुफाएं आपके आंध्र प्रदेश में है, वराह गुफाएं तमिलनाडु में है और मौमलू गुफाएं जो आपका मेघालय में है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। हाल ही में बिहार के मिथिला मखाना को जीआई टैग दिया गया है। जीआई टैग की जो वैधता होती है वह 20 वर्ष तक होती है। यह वस्तुओं के भौगोलिक संकेतक पंजीकरण और संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे के तहत प्रदान किया जाता है। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक और दो, केवल एक और तीन, केवल तीन या एक दो तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट है सही है। हाल ही में जो है बिहार के मिथिला मखाना को जीआई टैग दिया गया है। इसका दूसरा स्टेटमेंट यह गलत है। जीआई टैग जो प्रदान किया जाता है उसकी जो वैधता होती है वह 20 वर्ष नहीं होती है, बल्कि 10 वर्ष तक होती है इसकी वैधता। तो इसका दूसरा स्टेटमेंट यह गलत है। और यह तीसरा जो स्टेटमेंट यह सही है। यह वस्तु के भौगोलिक संकेतक पंजीकरण और संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे के तहत दिया जाता है। तो इस प्रकार जो है पहला और तीसरा जो है इसका स्टेटमेंट सही है। पहला जो जीआई टैग दिया गया था वर्ष 2004-5 में पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग चाय को दिया गया था। यह भी फैक्ट आप लोग नोट कर लीजिएगा। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है।
यहाँ पर दो देशों का युग्म दिया गया है, इसमें आपको बताना है किस कौन जो है अरल सागर के निकटतम है। Kazakhstan Uzbekistan, Kazakhstan Turkmenistan, Azerbaijan Uzbekistan, Kazakhstan रूस। आप लोगों को आसानी समझ में आए इसलिए यहाँ पे मैप का प्रयोग किया गया है। यह आपका अरल सागर है और इसके सबसे करीब आपका कजाकिस्तान है और उज्बेकिस्तान है। तो इसका जो पहला ऑप्शन है वह सही है। बाकी अन्य देश भी है लेकिन ये आपके दूर दूर है। यहाँ पे सबसे निकटतम पूछा गया है तो इसलिए जो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। इस प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में बार बार देखने को मिलते हैं, इसलिए इस प्रकार के प्रश्न रखा गया है। काली नदी से तीस्ता नदी तक का हिस्सा कौन सा हिमालय कहलाता है? कुमायूं, पंजाब, नेपाल या असम? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी नेपाल हिमालय कहा जाता है काली नदी और तीस्ता तीस्ता नदी का हिस्सा। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। सतलज और काली नदी के मध्य जो है आपका कुमायूं हिमालय है, कुमायूं हिमालय है। तीस्ता और दिहांग के मध्य जो है असम हिमालय है और सिंधु और सतलज के मध्य आपका पंजाब हिमालय है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। वंदे भारत ट्रेन के संदर्भ में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, पहली वंदे भारत ट्रेन नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य वर्ष 2019 में चलाई गई थी। दूसरा स्टेटमेंट है, पश्चिम बंगाल में सातवीं वंदे भारत एक्सप्रेसवे हावड़ा से न्यू जलपाईगुड़ी के बीच जो है चलेगी। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वह सही नहीं है। केवल एक, केवल दो, दोनों, ना तो एक ना ही दो। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट है यह सही है कि पहले जो भारत वंदे ट्रेन चलाई गई थी वर्ष 2019 में नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य चलाई गई थी। इसका जो दूसरा स्टेटमेंट यह भी सही है कि जो सातवीं वंदे भारत ट्रेन चलाई जा रही है यह पश्चिम बंगाल के हावड़ा से न्यू जलपाईगुड़ी के मध्य चलाई जाएगी। इसमें पूछा जा रहा है कौन सही नहीं है, तो इसके जो है दोनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका जो ऑप्शन डी है वह सही होगा। थोड़ा सा हम लोग जान जान लेते हैं वंदे भारत ट्रेन बारे में। वंदे भारत ट्रेन की जो स्पीड है वह लगभग 160 से 180 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड इसकी चाल है। और जो पहली जो ट्रेन चलाई गई थी वंदे भारत की वह नई दिल्ली से वाराणसी मध्य चलाई गई थी। दूसरी आपकी दिल्ली से कटरा चलाई गई थी। तीसरी वंदे भारत ट्रेन गांधीनगर से मुंबई सेंट्रल। चौथी आपका नई दिल्ली से अम्ब अंदौरा जो हिमाचल प्रदेश में उसके मध्य चलाई गई थी। और अभी पांचवी चलाई गई आपकी मैसूर से चेन्नई के मध्य। और छठी जो आपका नागपुर से बिलासपुर के मध्य आपकी छठी चलाई गई है। और साथ में आपकी जो चलने वाली आपकी है हावड़ा से न्यू जलपाईगुड़ी के मध्य चलाई जा रही है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है, इसमें कोई भी स्टेटमेंट जो है वो गलत नहीं है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर जापान के द्वीप दिया गया है जिसे आपको उत्तर से दक्षिण क्रम में जो है सजाना है। क्यूशू द्वीप, होन्शू, शिकोकू और होकाइडो। इसके लिए ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए।
इसे उत्तर के दक्षिण की तरह आपको सजाना है। तो सबसे पहले उसमें आ जाएगा होकाइडो आएगा, इसके बाद आपका होन्सू आएगा और इसके बाद आपका सोकोकू आएगा और अंत में आपका क्यूसू द्वीप आएगा। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। यह आपका उत्तर से दक्षिण क्रम आप जान गए हैं। इसे अगर आपको प्रश्न पूछता है इस प्रकार से अवरोही क्रम में आपको सजाना है तो सबसे बड़ा जो द्वीप है आपका वह होन्सू है। होन्सू सबसे बड़ा आकार में है। दूसरे स्थान पर आपका होकाइडो आएगा, तीसरे स्थान पर आपका क्यूसू आएगा और अंतिम पे आपका सिकोकू आएगा। आप लोग अवरोही अवरोही क्रम में जान लीजिए और दूसरी तरफ आपका उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर आपकी परीक्षा पूछता है तो उसके उत्तर आप दे सकेंगे। जापान का जो सबसे बड़ा जो द्वीप है वह आपका होन्सू है। होन्सू जो है यह जापान का सबसे बड़ा द्वीप है और इसी पर जापान राजधानी टोक्यो भी स्थित है। टोक्यो भी स्थित है। तो इस प्रकार जो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है, उत्तर से दक्षिण क्रम में। आते हैं अगला प्रश्न लोग, भारत में दूसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति किस वर्ष में जारी की गई थी? उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियानवे या वर्ष 2020? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी, वर्ष उन्नीस सौ छियासी में भारत में दूसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है जारी की गई थी और उस समय भारत के जो प्रधानमंत्री थे वह राजीव गांधी जी थे। राजीव गांधी जी के समय में दूसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है वह जारी की गई थी। पहले जो शिक्षा नीति थी वह वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में जारी की गई थी और उस समय भारत के जो प्रधानमंत्री थी वो इंदिरा गांधी जी थी। और तीसरी शिक्षा नीति वर्ष 2020 में आई है, ये आपकी तीसरी रही है। और इसके लिए जो समिति गठित की गई थी वह कस्तूरी रंगन जी की अध्यक्षता में इसकी जो है समिति गठित गठित की गई थी, कस्तूरी रंगन जी की अध्यक्षता में। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। अब तक कुल जो है तीन राष्ट्रीय शिक्षा नीति आ चुकी है भारत में, पहली उन्नीस सौ अड़सठ में, दूसरी उन्नीस सौ छियासी में और तीसरी आपके वर्ष 2020 में। आते हैं अगला प्रश्न लोग, फ्यूचर बुद्धा को क्या नाम दिया गया है? मैत्रेय, आदिनाथ, गौतम या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए मैत्रेय कहा जाता है फ्यूचर बुद्धा को। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, यहाँ पे एक तरफ किताब दी गई है, दूसरी तरफ लेखक दिए गए हैं, उनको आपको सही सुमिलित करना है। Glimpses of world history, India in transition, Bharat का आर्थिक इतिहास, Indian unrest, Jawaharlal Nehru, Valentine Chirol, M N Roy या R C Dutt. Glimpses of world history जो पुस्तक है वह जवाहरलाल नेहरू ने लिखी है। इंडिया इन ट्रांजिशन जो पुस्तक है वह एम एन रॉय ने लिखी है। भारत का आर्थिक इतिहास जो पुस्तक है वह आर सी दत्त ने लिखी है और इंडियन अनरेस्ट जो पुस्तक है वह वैलेंटाइन सिरोल ने लिखी है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। ग्लिम्सेज ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री ये आपके जवाहरलाल नेहरू जी लिखे हैं। इंडियन इन ट्रांजिशन पुस्तक एम एन रॉय ने लिखा है। भारत का आर्थिक इतिहास जो पुस्तक वह आर सी दत्त और इंडियन अनरेस्ट जो पुस्तक है वह वैलेंटाइन सिरोल ने लिखा है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है।
उत्तर प्रदेश सबसे पुराना वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य, चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य, किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य या कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश सबसे पुराना वन्यजीव अभ्यारण्य है और इसकी जो स्थापना हुई है वो वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई है और यह उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले में स्थित है। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है। चंबल नदी इटावा में यमुना से मिल जाती है, बेतवा नदी औरैया में यमुना से मिलती है, केन नदी बांदा के पास यमुना में मिल जाती है। केवल एक और दो सही है, केवल दो और तीन सही है, केवल एक और तीन सही है या उपरोक्त सभी सही है। इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है, चंबल जो नदी है वह उत्तर प्रदेश के इटावा में यमुना से मिलती है। इसका दूसरा स्टेटमेंट है वह गलत है। बेतवा जो नदी है यह औरैया में नहीं यमुना से मिलती बल्कि यह हमीरपुर में मिलती है, हमीरपुर मिलती है। और यह जो सभी नदियाँ हैं आपकी चंबल है, बेतवा है, केन, ये सभी नदियाँ यमुना की सहायक नदियाँ हैं। और केन नदी जो है उत्तर प्रदेश के बांदा के पास यमुना मिल जाती है। तो इस प्रकार जो है इसका जो तीसरा, इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। पहला और तीसरा जो स्टेटमेंट है वो आपका सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। वीर गार्जियन 2023 अभ्यास भारत और किस देश के बीच होने वाला पहला द्विपक्षीय हवाई अभ्यास है? यूएई, जापान, सिंगापुर या यूके? तो यह जो अभ्यास है भारत और जापान के मध्य पहला अभ्यास होगा 2023 में वीर गार्जियन 2023 अभ्यास, और यह पहला द्विपक्षीय हवाई अभ्यास है। और इसका जो आयोजन किया जाएगा वह 16 से 26 जनवरी 2023 के मध्य जो है इसका आयोजन किया जाएगा जापान में। और यह जो है वायुसेना का अभ्यास है। इसके अलावा भारत और जापान के मध्य जो है धर्म गार्जियन अभ्यास आयोजित किया जाता है। धर्म गार्जियन अभ्यास आयोजित किया जाता है। अभी वर्ष 2022 में जो धर्म गार्जियन का अभ्यास किया गया है वह भारत के कर्नाटक राज्य में इसका आयोजन किया गया है धर्म गार्जियन का। और वीर गार्जियन 2023 यह भारत और जापान के मध्य आयोजित होने वाला है 2023 में। भारत के महान्यायवादी के बारे में यहाँ पे चार स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में भारत के महान्यायवादी के पद का प्रावधान है। दूसरा जो स्टेटमेंट है, उसे इस पद पर रहने के लिए सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए योग्य होना चाहिए। भारतीय संविधान भारत के महान्यायवादी के पाँच वर्षों के निश्चित कार्यकाल के लिए प्रदान करता है। इसकी जो नियुक्ति है वो भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा की जाती है। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है। केवल एक, दो और तीन, केवल दो और तीन, केवल दो, तीन और चार, केवल एक और दो या केवल एक, तीन और चार।
इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में जो है भारत के महान्यायवादी पद के प्रावधान किया गया है। इसका जो दूसरा स्टेटमेंट यह भी सही है, उसे इस पद पर रहने के लिए सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए योग्य होना चाहिए। इसका जो तीसरा स्टेटमेंट यह गलत है कि भारतीय संविधान में भारत के महान्यायवादी का जो कार्यकाल है वह निश्चित नहीं किया गया है। इस प्रकार जो तीसरा जो कथन वह गलत है और इसकी जो नियुक्ति है वो भारत का मुख्य न्यायाधीश नहीं करते बल्कि राष्ट्रपति करते हैं सरकार की सलाह पर। राष्ट्रपति करते हैं सरकार की सलाह पर। इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है केवल एक और दो आपका सही है। वर्तमान में भारत के जो महान्यायवादी हैं वह आर वेंकट रमणी जी हैं। आर वेंकट रमणी जो है भारत के महान्यायवादी हैं और यह सोलहवें महान्यायवादी हैं भारत के। इनकी जो नियुक्ति है वह राष्ट्रपति ने की है और यह केंद्र सरकार को कानूनी मामले में जो है सलाह देते हैं और यह लोकसभा और राज्यसभा अर्थात दोनों सदनों में भाग ले सकते हैं, संयुक्त अधिवेशन भाग ले सकते हैं, परंतु वोट नहीं कर सकते भारत के महान्यायवादी। और इनके सहयोग के लिए सॉलिसिटर जनरल होते हैं और वर्तमान में जो सॉलिसिटर जनरल हैं वो आपके तुषार मेहता जी हैं। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आई टू you to में कौन सा देश शामिल नहीं है? भारत, इजराइल, संयुक्त अरब अमीरात, चीन। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी चीन जो है आई टू you to में शामिल नहीं है। आई टू you to में भारत शामिल है, इजराइल शामिल है शामिल है, संयुक्त अरब अमीरात शामिल है और आपका अमेरिका इस संगठन में शामिल है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यूरिया आधारित उर्वरक के निर्माण के लिए किसका उपयोग किया जाता है? Carbon dioxide, sulphur dioxide, chlorine या नाइट्रिक एसिड। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग किया जाता है यूरिया आधारित उर्वरक के निर्माण के लिए। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। निम्नलिखित में से किसे दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? रजनीकांत, अमिताभ बच्चन, आशा पारेख या जयप्रदा। तो यह जो अवार्ड दिया गया है दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020 यह आशा पारेख जी को दिया गया है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। यहाँ पर चार आंदोलन दिया गया है जिसे आपको कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है। वहाबी आंदोलन, अलीगढ़ आंदोलन, अहमदिया आंदोलन, खुदाई खिदमत का आंदोलन। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। वहाबी आंदोलन जो शुरू हुआ था वह वर्ष 1820 के आसपास जो है यह शुरू हुआ था। अलीगढ़ आंदोलन जो है यह 1875 में शुरू हुआ था। अहमदिया आंदोलन यह अठारह सौ नवासी में शुरू हुआ था और खुदाई खिदमत का आंदोलन ये आपके वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में शुरू किया गया था। वहाबी आंदोलन जो शुरू किए थे वह सैयद अहमद बरेलवी ने शुरू किया था। अलीगढ़ आंदोलन यह सैयद अहमद खान शुरू किया था और अहमदिया आंदोलन आपके मिर्जा गुलाम अहमद ने शुरू किया था और खुदाई खिदमत आंदोलन जो आपका अब्दुल गफ्फार खान ने शुरू किया था।
तो इस प्रकार जो है सबसे पहले आपका वहाबी आंदोलन आएगा, दूसरे स्थान पर अहमदी आंदोलन आएगा, तीसरे स्थान पर सॉरी अलीगढ़ आंदोलन आएगा, तीसरे स्थान पर आपका अहमदी आंदोलन आएगा और अंत में आपका खुदाई खिदमतगार आएगा। इस प्रकार जो है इसका जो पहला ऑप्शन है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। किस मंत्रालय किस मंत्रालय ने common service centre CSC और government e market place GEM सेवाएं लॉन्च किया है? वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय या शहरी विकास आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय। तो इसे जो शुरू किया है, जो लॉन्च किया है, वो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय लॉन्च किया है। Common service centre CSC और government e market place GEM को, और इसे वाणिज्य और उद्योग मंत्री जो पीयूष गोयल वर्तमान में है उन्होंने इसे लॉन्च किया है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही। राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग के संदर्भ में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, भारतीय संविधान के एक सौ दोवें संशोधन ने इसे संवैधानिक दर्जा प्रदान किया है। इसमें अध्यक्ष सहित कुल सात सदस्य होते हैं। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है, भारतीय संविधान के एक सौ दोवें संशोधन द्वारा जो है राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है और यह जो आपका वर्ष 2018 में संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है और इसके तहत संविधान में जो है आर्टिकल 338 बी को जोड़ा गया है। इसका दूसरा दूसरा जो कथन है वह गलत है। इसमें जो अध्यक्ष सहित कुल सात सदस्य नहीं होते बल्कि पांच सदस्य होते हैं। इसमें आपका एक अध्यक्ष होते हैं, एक उपाध्यक्ष होते हैं और तीन जो है अन्य सदस्य होते हैं और इन सदस्यों की जो नियुक्ति होती है वह राष्ट्रपति करता है, राष्ट्रपति करता है। और राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग जो है यह सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के तहत जो है कार्य करता है और वर्तमान में जो है इस मंत्रालय जो मंत्री आपके वो वीरेंद्र वीरेंद्र कुमार जी हैं। राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग के जो है दो बार गठन किया गया था, सॉरी राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग के लिए जो है दो आयोग का गठन किया गया था। एक आपका काका कालेलकर आयोग था और दूसरा आपका बीपी मंडल आयोग का गठन किया गया था। और वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग का राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत जो है इसका गठन किया गया था। तो इस प्रकार जो है इसका जो पहला ऑप्शन है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर चार देशों का ग्रुप दिया गया है, इसमें आपको बताना है कौन सा समूह जो है जी ट्वेंटी के सदस्य देश हैं। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए।
इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए अर्जेंटीना, मैक्सिको, दक्षिण कोरिया और तुर्की जो है ये जी ट्वेंटी के सदस्य देश हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए हम लोग इसको डिटेल में देख लेते हैं। जी ट्वेंटी के जो सदस्य देश हैं वो आपके उन्नीस देश हैं और यूरोपीय संघ जो है इसमें शामिल है। इसमें अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी और अपना भारत देश, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Korea गणराज्य, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम, यूएसए और यूरोपीय संघ जो है इसमें शामिल है। अभी हाल ही में 15-16 नवंबर 2022 को इंडोनेशिया के बाली में जो है सत्रहवां शिखर सम्मेलन जो है इसका आयोजित किया गया था और इसकी जो थीम रखी गई थी रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर जो इसकी थीम रखी गई थी, रिकवर टुगेदर और रिकवर स्ट्रॉन्गर जो इसकी थीम रखी गई थी, रिकवर स्ट्रॉन्गर इसकी थीम रखी गई थी। जी ट्वेंटी का जो है विश्व में कहीं पर इसका मुख्यालय नहीं बनाया गया है और जो अट्ठारहवां संस्करण इसका आयोजित किया जाएगा वह अपने भारत देश में इसका अठारहवां संस्करण आयोजित किया जाएगा और एक दिसंबर 2022 से ही जो है भारत इसकी अध्यक्षता कर रहा है। और जो अठारहवां संस्करण आयोजित किया जाएगा उसकी जो थीम रखी गई है one earth one family and one future इसकी थीम रखी गई थी। वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर जो है इसकी थीम रखी गई है। और हर देश से जो है शेरपा नियुक्त किए जाते हैं, तो इसके इसमें जो है भारत तरफ से भी शेरपा नियुक्त किए गए हैं और भारत के जो शेरपा हैं वह अमिताभ कांत जी हैं। अमिताभ कांत वह भारत के शेरपा हैं जी ट्वेंटी के। आते हैं अगला प्रश्न लोग, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार केवल राज्यसभा को प्राप्त है? नई अखिल भारतीय सीमाएं बनाने में, साधारण विधेयक को लाना और पारित कराना, राष्ट्रपति का चुनाव और महाभियोग, संविधान संशोधन विधेयकों का परिचय और पारित होना। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, नई अखिल भारतीय सीमाएं बनाने का जो अधिकार है वह केवल राज्यसभा को प्राप्त है, बाकी अन्य जो अधिकार है वह दोनों को बराबर प्राप्त है। साधारण विधेयक राज्यसभा में ला सकता है, लोकसभा में ला सकता है। राष्ट्रपति का चुनाव और महाभियोग जो है वह किसी में ला सकता है और संविधान संशोधन अगर करना है तो वह भी चाहे राज्यसभा में ला सकता है चाहे लोकसभा में, परंतु नई अखिल भारतीय सीमा बनाने जो अधिकार प्राप्त है वह केवल राज्यसभा को प्राप्त है। इसका जो ऑप्शन ए है वो बस सही है।
निम्नलिखित में कौन सा कथन पादप और पद कोशिकाओं के बीच सामान्य अंतर के बारे में सही है? पादप कोशिकाओं में सेलुलोज कोशिका भित्ति नहीं होती, जबकि पशु कोशिकाओं में नहीं होती है। पादप कोशिकाओं में एक प्लाज्मा झिल्ली नहीं होती है, जो पशु कोशिकाओं के विपरीत होती है। परिपक्व पौधे की कोशिका में एक बड़ी रिक्तिका होता है, जबकि पशु कोशिकाओं में कई छोटे रिक्तिकाएं होती हैं। इसमें आपको सही विकल्प का चयन करना है। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है कि पादप कोशिकाओं में सेलुलोज जो है कोशिका भित्ति होती है, जबकि पशु कोशिकाओं में नहीं होती है। इसका जो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि प्लाज्मा झिल्ली जो है यह पादप कोशिका और पशु कोशिका दोनों में पाई जाती है। तीसरा स्टेटमेंट यह भी सही है, परिपक्व पौधे कोशिका में बड़ी रिक्तिका होती है, जबकि पशु कोशिकाओं में कई छोटी छोटी रिक्तिकाएं होती हैं और यह जो रिक्तिकाएं हैं ये जल संतुलन में सहायता प्रदान करती हैं। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मौलिक अधिकारों को अधिकारों की निम्नलिखित श्रेणियों में कौन सा भेदभाव के अस्पृश्यता के खिलाफ संरक्षण को शामिल करता है? शोषण के खिलाफ अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचार का अधिकार या समानता का अधिकार। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी समानता का अधिकार। भेदभाव के अस्पृश्यता के खिलाफ संरक्षण जो है वो आपके समानता का अधिकार के तहत है और यह आर्टिकल जो है सत्रह में निहित है और यह समानता का अधिकार के अंतर्गत आता है। और समानता का जो अधिकार है वो आर्टिकल चौदह से अठारह तक जो है इसका वर्णन किया गया है और आर्टिकल सत्रह में जो है अस्पृश्यता के अंत के बारे में वर्णन किया गया है और मौलिक अधिकार को संविधान के भाग तीन में रखा गया है और यह आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक इसका वर्णन किया गया है। इसके तहत जो स्वतंत्रता का जो अधिकार है वह आर्टिकल उन्नीस से बाईस तक है। शोषण के खिलाफ जो अधिकार है वह आर्टिकल तेईस से चौबीस के तहत है और संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है वह आर्टिकल बत्तीस में दिया गया इसका वर्णन। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। बेंजीन प्रदूषण के जोखिम के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारण या कारक हैं? ऑटोमोबाइल निकास, तंबाकू का धुआं, लकड़ी का जलना। इसमें आपको सही विकल्प का चयन करना है। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। बेंजीन प्रदूषण में जो कारक हैं वो आपके ऑटोमोबाइल्स निकास भी है, तंबाकू का धुआं भी है और लकड़ी का जलना भी है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। और बेंजीन का जो रासायनिक सूत्र होता है वह सी सिक्स या सिक्स इसका रासायनिक सूत्र होता है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। गरुड़ सेवन जो है भारत की वायुसेना और फ्रांस द्वारा आयोजित एक द्विपक्षीय अभ्यास है और हाल ही में इसका जो आयोजन है ये जोधपुर में किया गया है। केवल एक सही है, केवल दो सही है, दोनों सही है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है कि गरुड़ सेवन जो है यह भारत की वायुसेना और फ्रांस द्वारा आयोजित एक द्विपक्षीय अभ्यास है और इसका दूसरा ऑप्शन वह भी सही है। अभी हाल ही में जो इसका आयोजन है वह जोधपुर में इसका आयोजन किया गया है और इसमें राफेल, तेजस, जगुआर, सुखोई से जो हमारे लड़ाकू विमान है वह इसमें शामिल थे। और इसका जो पहला संस्करण आयोजित किया गया था वह वर्ष 2003 में इसका पहला संस्करण आयोजित किया गया था और 2022 में यह सातवां संस्करण आयोजित किया गया है। तो इसके जो दोनों स्टेटमेंट वह आपके सही है। इसका जो सी ऑप्शन है वह सही है। यहाँ पर दो, यहाँ पर चार युग्म दिया गया है। इसमें आपको बताना है कौन से युग्म जो है सही मेल खाता है। मेकांग अंडमान सागर, थेम्स आयरिश सागर, वोल्गा कैस्पियन सागर, जाम्बेजी हिंद महासागर। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, केवल तीन और चार। वोल्गा नदी जो है ये आपके कैस्पियन सागर में जाकर गिरती है और जाम्बेजी नदी आपकी हिंद महासागर में जाकर गिरती है। बाकी जो युग्म है वो सही सुमेलित नहीं है। मेकांग जो नदी है यह दक्षिणी चीन सागर में जाकर गिरती है, दक्षिणी चीन सागर में जाकर गिरती है। और थेम्स जो नदी है यह उत्तरी सागर में जाकर गिरती है, उत्तरी सागर में जाकर गिरती है। तो इस प्रकार जो है इसका जो सी ऑप्शन है वह सही है। यहाँ पर तीन युग्म दिया गया है, परिव्राजक, त्यागी और पथिक, श्रमण उच्च पद के साथ पुरोहित, उपासक बौद्ध धर्म के अनुयायी। इसमें आपको बताना है कौन सही सुमेलित है। केवल एक और दो, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन या एक दो तीन। पहला जो वह सही है, परिव्राजक जो है ये त्यागी और पथिक होते थे। इसका जो तीसरा युग में यह भी सुमेलित है। बौद्ध धर्म के अनुयायी जो है वह उपासक कहलाते थे। श्रमण जो है वह उच्च पद के साथ पुरोहित नहीं थे। श्रमण जो होते थे वह साधक होते थे। प्राचीन भारत में जो है तपस्वियों और त्यागियों को जो है श्रमण कहा जाता था। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। नवंबर 2022 में किस देश की संसद ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौते पर समझौते को मंजूरी दी है? अमेरिका, सऊदी अरब, ऑस्ट्रेलिया, जापान। तो यह जो मंजूरी दी गई है यह ऑस्ट्रेलिया की संसद ने मंजूरी दी है भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौते को। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। और यह जो है उनतीस दिसंबर 2022 यह लागू भी हो चुका है और किसी विकसित देश से भारत का यह पहला मुक्त व्यापार समझौता भी है ऑस्ट्रेलिया के साथ। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है।
आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, UPPSC prelim, BPSC सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न लोग, कस्तूरी मृग कहाँ पाए जाते हैं? यहाँ पे चार अभ्यारण्य और पार्क दिए गए हैं। अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य, गंगोत्री नेशनल पार्क, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, मानस राष्ट्रीय उद्यान। इसके लिए यहाँ पर चार विकल्प दिया गया है, विकल्प आप लोग पढ़ लीजिए। जैसा कि हम लोग जानते हैं कस्तूरी जो मृग होते हैं वो ठंडे प्रदेशों में पाए जाते हैं। तो आप लोग सबसे पहले जान लीजिए यह किस किस राज्य में कौन कौन अभ्यारण्य और पार्क हैं। अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य ये आपके उत्तराखंड में है, उत्तराखंड, और यह है पिथौरागढ़ जिला है वहाँ पर है। और दूसरा आपका गंगोत्री नेशनल पार्क, यह आपके उत्तरकाशी जिले में स्थित है और यह आपके उत्तराखंड में स्थित है। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि उत्तराखंड और बाकी आपका कान्हा ये आपके एमपी में है और मानस आपका असम में स्थित है। तो जो ठंडा जो प्रदेश आपका देख पा रहे होंगे उत्तराखंड का आपका अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य और गंगोत्री नेशनल पार्क जो है दोनों ही उत्तराखंड में है। तो जो कश्मीरी मृग पाए जाएंगे वह इन्हीं दोनों में पाए जाएंगे जहाँ पर ठंडा प्रदेश है। बाकी ना एमपी में पाया जाएगा ना ही आपका असम में पाया जाएगा। तो इस प्रकार जो है इसका जो पहला ऑप्शन होगा वो आपका सही होगा, केवल एक और दो। अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य और गंगोत्री नेशनल पार्क में कस्तूरी मृग पाए जाते हैं। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, फीफा महिला विश्व कप 2023 संदर्भ में दो स्टेटमेंट दिया गया है। इसका शुभंकर तजुनी है और इसे अमेरिका और न्यूजीलैंड के संयुक्त रूप से आयोजित किया जाएगा। न्यूजीलैंड में संयुक्त रूप से आयोजित किया जाएगा। आपको सही विकल्प का चयन करना है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है। फीफा महिला विश्व कप 2023 का जो आयोजन किया जाएगा उसके जो शुभंकर जो चुना गया है वह तजुनी है। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। दूसरा जो स्टेटमेंट यह गलत है। इसका जो आयोजन किया जाएगा 2023 में वह अमेरिका और न्यूजीलैंड में नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में इसका आयोजन किया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जो है संयुक्त रूप से इसे आयोजित करेगा, संयुक्त रूप से इसे आयोजित करेगा। तो इस प्रकार जो है इसका जो केवल एक जो है वह सही है। फीफा की जो स्थापना हुई थी वह वर्ष 1904 में इसकी स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है वह ज्यूरिख, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय स्थित है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, सियाचिन ग्लेशियर कहाँ स्थित है? ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए।
इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी नुब्रा घाटी के उत्तर में जो है सियाचिन ग्लेशियर स्थित है। यह आपकी नुब्रा घाटी है और यह आपका सियाचिन ग्लेशियर है और सियाचिन ग्लेशियर आपके नुब्रा घाटी के उत्तर में स्थित है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारतीय इतिहास संदर्भ में यहाँ पे चार युग में दिया गया है। एक तरफ प्रसिद्ध स्थल, दूसरी तरफ आपके वर्तमान राज्य दिया गया है। भिलसा मध्य प्रदेश, द्वार समुद्र महाराष्ट्र, गिरनगर गुजरात, स्थानेश्वर उत्तर प्रदेश। आपको बताना है कौन जो है सही सुमेलित है। केवल एक और तीन, केवल एक और चार, केवल दो और तीन या केवल दो और चार। भिलसा जो है यह मध्य प्रदेश में स्थित है। द्वार समुद्र जो है यह होसैलों की राजधानी थी, यह महाराष्ट्र में नहीं बल्कि यह कर्नाटक में स्थित है। गिरनार यह आपके गुजरात में स्थित है। स्थानेश्वर जो है यह यूपी में नहीं बल्कि यह हरियाणा में स्थित है, हरियाणा में स्थित है। तो जो सुमेलित वो आपका सिर्फ एक और तीन जो है सुमेलित, इसका जो पहला ऑप्शन है वह सही है। और द्वार समुद्र जो है यह होयसलों की राजधानी है और भिलसा जो है वह शुंग वंश का प्रमुख केंद्र था। और गिरनार आपका गुजरात में स्थित है और वर्तमान में आपका जूनागढ़ जो जगह है वर्तमान में वहीं पर यह स्थित है। और स्थानेश्वर जो जगह थी ये हरियाणा स्थित है और यहीं पर पांडवों ने जो है भगवान शिव से प्रार्थना की थी और यह हरियाणा में स्थित है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। निम्नलिखित में कौन सी फसल न्यूनतम जलदक्ष लीस्ट वाटर इफिशियंट फसल है? गन्ना, सूरजमुखी, बाजरा या अरहर। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए गन्ना जो है न्यूनतम जलदक्ष फसल है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। प्रति इकाई जल प्रयोग द्वारा उत्पन्न फसल को उत्पन्न फसल की उपज को जल उपयोग दक्षता कहा जाता है और इसके तहत जो है जल का उचित प्रयोग करके अधिकाधिक उपज प्राप्त करना होता है और यह आपका गन्ना है, न्यूनतम जलदक्ष फसल। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मध्यकालीन भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा आकार की दृष्टि से आरोही क्रम में सही अनुक्रम है? परगना सरकार सूबा, सरकार परगना सूबा, सूबा सरकार परगना या परगना सूबा सरकार। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए परगना सरकार सूबा जो है यह आकार की दृष्टि से आरोही क्रम में है। मुगल साम्राज्य जो है वह सूबों में विभाजित था। सूबा जो आगे चलकर सरकार में विभाजित होता है और सरकार आगे चलकर जो है परगना में विभाजित होता है और एक परगना में जो है वह कई गांव होते थे। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले सबसे कम उम्र आयु के व्यक्ति कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, अबुल कलाम आजाद, आनंद मोहन बोस या भूपेंद्र नाथ बोस? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो सबसे कम उम्र के व्यक्ति बने थे वह आपके अबुल कलाम आज़ाद बने थे। और यह अधिवेशन हुआ था 1923 में दिल्ली में अधिवेशन आयोजित किया था और यह आईएनसी का विशेष अधिवेशन था। तब इनकी जो उम्र थी वो 35 वर्ष अबुल कलाम आज़ाद की उम्र थी जब ये आईएनसी के चेयरमैन बने थे। और यह बाद में 1940 से लेकर 46 तक आईएनसी के अध्यक्ष रहे हैं और सबसे अधिक कार्यकाल जो है इन्हीं का रहा है आईएनसी के चेयरमैन के रूप में। बाद में इन्होंने अल हिलाल जो पत्रिका निकाली थी, अल हिलाल जो है पत्र इन्होंने निकाला था और यह भारत के पहले शिक्षा मंत्री भी थे अबुल कलाम आज़ाद जी। और वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में इन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसका जो ऑप्शन बी है वो बस सही है। बृहदेश्वर मंदिर के संदर्भ में यहाँ पे चार स्टेटमेंट दिया गया है। यह भगवान शिव को समर्पित है, यह पेरियार नदी के तट पर स्थित है, इसे राजराज प्रथम ने बनवाया है और यह नागर शैली का एक उदाहरण है। इसमें आपको बताना है सही विकल्प आपको चयन करना है। केवल एक, दो और तीन, केवल दो और चार, केवल एक और तीन या एक, दो, तीन, चार। बृहदेश्वर जो मंदिर है यह भगवान शिव को समर्पित है। इसका जो पहला स्टेटमेंट वो सही है। यह पेरियार नदी के तट पर नहीं स्थित है बल्कि यह कावेरी नदी के तट पर स्थित है, कावेरी नदी के तट पर स्थित है और इसे ग्यारहवीं सदी के आरंभ में बनाया गया था और इसे राजराज प्रथम ने बनवाया था और यह ग्रेनाइट का बना हुआ, ग्रेनाइट का बना हुआ है और यह नागर शैली का उदाहरण नहीं है बल्कि यह द्रविड़ शैली का उदाहरण है, द्रविड़ शैली में इसे बनाया गया है। तो इस प्रकार जो है केवल एक और तीन जो है वह सही है, जो ऑप्शन सी में दिया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। वैश्विक तापन क्षमता के बढ़ते क्रम को आपको सजाना है। यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, एन टू ओ और H C F C S यहाँ पे दिया गया है। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। वैश्विक तापन क्षमता के बढ़ता जो क्रम आपका होगा वह carbon dioxide, methane, N two O और H C F C S होगा। तो जो ऑप्शन ए में दिया गया है, इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। अंतरिम सरकार के संदर्भ में कौन से युग्म सही सुमिलित नहीं है? जॉन मथाई उद्योग एवं आपूर्ति, सी राजगोपालाचार्य शिक्षा, सी एच भाभा कार्य खनन एवं शक्ति, राजेंद्र प्रसाद विधि।
अंतरिम सरकार जो गठन किया गया था, वह वर्ष 1946 में इसका गठन किया गया था और इसमें कुल चौदह जो है सदस्य थे। इनमें जॉन मथाई को, जॉन मथाई जी को उद्योग एवं आपूर्ति मंत्रालय दिया गया था। सी राजगोपालाचारी व शिक्षा मंत्री थे। सी एच भाभा कार्य खनन और शक्ति के मंत्री थे। राजेंद्र प्रसाद जो है वह विधि के मंत्री नहीं थे, बल्कि खाद्य व कृषि विभाग के मंत्री थे। खाद्य व कृषि विभाग राजेंद्र प्रसाद जी को दिया गया था। विधि जो विभाग था वह जोगेंद्र नाथ जोगेंद्र नाथ को दिया गया था। जोगेंद्र नाथ जी को दिया गया था विधि। तो इस प्रकार जो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर तीन राज्य दिया गया है, इसमें आपको बताना है जनसंख्या के आरोही क्रम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और सिक्किम। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। आरोही क्रम का मतलब होता है नी कम से ज़्यादा, एक दो तीन, यह आपका आरोही क्रम है। इसी क्रम में सजाना है आपको। पहले सबसे कम आएगा, फिर उससे ज़्यादा, फिर सबसे ज़्यादा। तो सबसे कम जनसंख्या भारत में आपका सिक्किम में है, दूसरा स्थान आपका मिजोरम में आएगा और तीसरा स्थान आपका अरुणाचल प्रदेश आएगा। तो इस प्रकार जो है थ्री, इसका जो ऑप्शन होगा वह थ्री टू वन होगा। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। प्राचीन भारत के विद्वानों साहित्यकारों संदर्भ में यहाँ पर सही युग्म की पहचान करनी है। पाणिनि, पुष्यमित्र शुंग, अमर सिंह, हर्षवर्धन, कालिदास, चंद्रगुप्त द्वितीय। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन या एक दो और तीन। पाणिनि की जो समय है वह इतिहास में जो है एग्जैक्ट डेट नहीं पता है, लेकिन यह 600-700 ईसा पूर्व इसका माना जाता है पाणिनि जी का। और इन्होंने जो है संस्कृत में अष्टाध्यायी की रचना की है, अष्टाध्यायी की रचना की है। और पुष्यमित्र शुंग का जो कार्यकाल रहा है वह लगभग डेढ़ सौ ईसा पूर्व रहा है। तो यह जो सही सुमेलित नहीं है। अमर सिंह जो है यह हर्षवर्धन के राज दरबारी नहीं थे, बल्कि ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज दरबारी थे। यह चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबारी थे और यह नवरत्नों में से एक थे और इन्होंने अमरकोश की रचना की है, अमरकोश की रचना की है। बाकी यह सुमिलित है। कालिदास जो है यह चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि थे। तो केवल जो है तीन जो है वह सही सुमेलित है। और कालिदास जी ने जो रचनाएं की है उनमें आपका शाकुंतलम, अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूत, इन सभी जो रचनाएँ हैं वह कालिदास जी ने की है। तो इस प्रकार जो है ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। जल में तैरने वाले अति सूक्ष्म पौधे को क्या कहा जाता है? नेक्टन, पादप प्लवक, नितल जीव समूह या जूप्लांकटन? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी पादप प्लवक कहा जाता है जल में तैरने वाले अति सूक्ष्म पौधों को। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में किस राज्य का आदिवासी बहुल मंडला जिला भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया है? यह जिला किस राज्य का है? उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश या झारखंड? तो मंडला जिला आपका है मध्य प्रदेश का है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। यहाँ के जितनी भी जनता है वो सभी लोग अपना नाम लिखना, पढ़ना और जो है पैसे गिनना जानते हैं। और यह आपका कार्यात्मक रूप से पहला साक्षर जिला बना है और ये आपके मध्य प्रदेश का है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में कुल कितने स्टील प्लांट स्थापित किए गए थे? तीन, चार, पाँच या छः? तो टोटल जो है तीन स्टील प्लांट स्थापित किए गए थे द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना का जो कार्यकाल था वह उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ इसका कार्यकाल था। और यह आपके राउरकेला जो आपके उड़ीसा में स्थित है और यह जर्मनी के सहयोग से बना था। दूसरा आपका भिलाई था, यह आपके छत्तीसगढ़ में स्थित है और इसके और यह जो है सोवियत संघ के सहयोग से बना था। तीसरा आपका था दुर्गापुर जो वर्तमान में पश्चिम बंगाल में स्थित है और यह ब्रिटेन के सहयोग से बना है। तो टोटल जो है तीन स्टील प्लांट स्थापित किए गए थे द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। संसदीय फोरम के संदर्भ में यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। पहले संसदीय फोरम का गठन उन्नीस सौ बावन में किया गया था। जनसंख्या पर गठित फोरम के पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होते हैं। अध्यक्ष तथा उपाध्यक्षों को छोड़कर प्रत्येक मंच में जो है इकतीस से अधिक सदस्य नहीं होते हैं। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है। केवल तीन, केवल दो, केवल एक और दो या एक दो और तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट यह गलत है। पहला जो संसदीय फोरम का गठन किया गया था वह वर्ष उन्नीस सौ बावन में नहीं बल्कि 2005 में इसका गठन किया गया था। और इसका दूसरा स्टेटमेंट यह भी गलत है। संसद जनसंख्या पर गठित फोरम के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वह लोकसभा अध्यक्ष नहीं होते हैं बल्कि राज्यसभा के सभापति होते हैं। और वैसे जो है सभी संसदीय फोरम जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वह लोकसभा अध्यक्ष होते हैं, परंतु अपवाद स्वरूप जो है जनसंख्या पर गठित फोरम और सार्वजनिक स्वास्थ्य पर गठित फोरम जो अध्यक्ष होते हैं वह राज्यसभा के सभापति होते हैं।
इसका जो तीसरा स्टेटमेंट वह सही है। अध्यक्ष और उपाध्यक्षों को छोड़कर प्रत्येक मंच में जो है इकतीस से अधिक सदस्य नहीं हो सकते हैं और इसमें जो इकतीस सदस्य होते हैं उनमें आपका इक्कीस जो सदस्य होते हैं वह राज्यसभा से होते, वह आपके लोकसभा से होते हैं और दस जो सदस्य होते हैं वह आपके राज्यसभा से होते हैं। तो टोटल जो है इकतीस से अधिक सदस्य नहीं हो सकते हैं अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को छोड़कर। और यह जो सदस्य चुने जाते हैं यह लोकसभा अध्यक्ष या राज्यसभा के सभापति द्वारा इनका, इनको जो है नामित किया जाता है। तो इस प्रकार जो है केवल तीन सही है जो ऑप्शन ए में दिया गया है। आए थे अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर चार टाइगर रिजर्व दिया गया है और दूसरी तरफ संबंधित राज्य दिया गया है, उनको आपको सही सुमिलित करना है। Nameri tiger reserve, Periyar tiger reserve, Kawal tiger reserve और सतकोसिया टाइगर रिजर्व, ओडिशा, असम, तेलंगाना और केरल। नामेरी टाइगर रिजर्व जो है यह आपके असम में स्थित है। पेरियार टाइगर रिजर्व यह आपके केरल में स्थित है। कवाल टाइगर रिजर्व यह तेलंगाना में स्थित है और सतकोसिया टाइगर रिजर्व यह आपके उड़ीसा में स्थित है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। टाइगर प्रोजेक्ट भारत में वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू किया गया था और पहला जो टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था वह जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व जो उत्तराखंड में स्थित है। और भारत में जो है टाइगर मैन ऑफ इंडिया जो कहा जाता है वह कैलाश सांखला जी को कहा जाता है, कैलाश सांखला जी को कहा जाता है। और वर्तमान में भारत में कुल तिरपन टाइगर रिजर्व हैं, जिनमें चार जो टाइगर रिजर्व है वह यूपी में है। आप लोग यूपी के जान लीजिए। दुधवा जो लखीमपुर खीरी में है, पीलीभीत, अमनगढ़ और अभी जो तिरपनवा घोषित किया गया है रानीपुर टाइगर रिजर्व। तो टोटल भारत में तिरपन टाइगर रिजर्व है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। अगला जो प्रश्न है, बायोस्फीयर रिजर्व के संदर्भ में यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिया गया है। इसका वित्तीय वहन जो सौ परसेंट जो है वह केंद्र सरकार वहन करती है। इसके क्रोड क्षेत्र में मॉनिटरिंग के साथ शोध कार्यों को मंजूरी दी जाती है। इसके बफर क्षेत्र में पर्यटन को अनुमति दी जाती है। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक और दो, केवल तीन, केवल एक और तीन या उपयुक्त सभी। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह गलत है कि इसका जो वित्तीय वहन होता है वह पूरा जो है सौ परसेंट जो है केंद्र सरकार नहीं वहन करती है, बल्कि अन्य राज्यों, अलग अलग राज्यों के लिए अलग अलग होती है। इसमें केंद्र व राज्य दोनों जो है साथ में इसका वहन करते हैं। जो पर्वतीय क्षेत्रों के जो राज्य हैं उनमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार जो अनुपात होता है वह नब्बे अनुपात दस का होता है और अन्य राज्यों का साठ अनुपात चालीस का होता है वित्तीय वहन। तो इस प्रकार पहला जो स्टेटमेंट वह गलत है। बायोस्फीयर रिजर्व को तीन भागों में विभाजित किया जाता है। पहला आपका क्रोड क्षेत्र होता है जिनमें सिर्फ सरकारी कर्मचारी व अधिकारी जाते हैं और सभी के लिए जो है प्रवेश वर्जित होता है। दूसरा आपका होता है बफर क्षेत्र होता है, इसमें अनुसंधान, शोध, शिक्षा और प्रशिक्षण किया सकता है। और तीसरा आपका होता है संक्रमण क्षेत्र, जिसमें फसलें वगैरह भी उगाई जा सकती हैं।
फ़सलें वगैरह भी उगाई सकती हैं। तो इस प्रकार जो है, इसका जो ऑप्शन बी है, केवल तीन, यह जो है सही है। भारत में जो है कुल वर्तमान में 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं और बायोस्फीयर रिजर्व जो प्रोग्राम भारत में वर्ष 1986 में शुरू किया गया था इसे, और भारत में कुल जो है 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। इसका जो ऑप्शन सी, ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने भारत के दूसरे सबसे लंबे केबल वाले आठ लेन जुआरी ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया है? कर्नाटक, जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र व गोवा। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, इन्होंने जो है गोवा में उद्घाटन किया है भारत के दूसरे सबसे लंबे केबल वाले आठ लेन जुआरी ब्रिज का। यह दूसरा ब्रिज है। पहला जो ब्रिज बनाया गया था वर्ष 2017 में गुजरात में बनाया गया है और यह जो गोवा वाला ब्रिज है यह वर्ष 2016 से बन रहा है और जाकर 2022 में इसका उद्घाटन किया गया है उनतीस दिसंबर को। और इसका जो उद्घाटन है वह केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने इसका उद्घाटन किया है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। मंत्रिपरिषद के मंत्रियों की संख्या लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती है। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, केवल एक और दो, या तो इनमें से कोई नहीं। इसका जो पहला स्टेटमेंट है वह सही है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति जो है उत्तरदायी होती है। दूसरा स्टेटमेंट यह भी सही है कि मंत्रिपरिषद के मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की संख्या लोकसभा सदस्यों की कुल संख्या से पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती है। तो इस प्रकार जो है इसके दोनों स्टेटमेंट वह सही है। और मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, यह आर्टिकल पचहत्तर तीन में इसका वर्णन किया गया है। पचहत्तर तीन में इसका वर्णन किया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हस्तांतरित स्थानांतरित कृषि को कुमारी नाम से किस क्षेत्र में जाना जाता है? उत्तरी पूर्वी भारत में, हिमाचल प्रदेश में, पश्चिमी घाट में या दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में? तो हस्तांतरित कृषि को कुमारी के नाम से जाना जाता है, यह पश्चिमी घाट में जाना जाता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। स्वेज नहर के बारे में यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। यह नहर भूमध्य सागर को गल्फ खाड़ी को जोड़ती है और इसका निर्माण है वर्ष अठारह सौ उनहत्तर में इसका निर्माण पूरा हुआ था। इसके उत्तर में पोर्ट सईद व दक्षिण में पोर्ट स्वेज अवस्थित है। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है।
पहला जो स्टेटमेंट है वह गलत है। स्वेज नहर जो है भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। इसका दूसरा स्टेटमेंट यह सही है कि इसका जो निर्माण पूरा हुआ था वह अठारह सौ उनहत्तर में इसका निर्माण पूरा हुआ था। और इसका तीसरा स्टेटमेंट यह भी सही है, स्वेज नहर के उत्तर में पोर्ट सईद और दक्षिण में पोर्ट स्वेज जो है स्थित है। इस प्रकार जो है केवल दो और तीन जो है वह सही है। यहाँ पर आप लोगों को आसानी से समझने मैप का प्रयोग किया गया है। यह आपका स्वेज नहर है और यह आपका पोर्ट सईद और यह आपका पोर्ट स्वेज है। पोर्ट सईद जो है यह उत्तर दिशा में है और पोर्ट सईद जो आपका पोर्ट स्वेज आपका दक्षिण दिशा में है। इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और स्वेज नहर जो है यह मिस्र में स्थित है, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर एक तरफ जनजाति है विश्व की और दूसरी तरफ संबंधित जो है क्षेत्र दिया गया है। माया जनजाति मध्य अमेरिका, खिरगी जनजाति मध्य एशिया, सेमांग जनजाति पश्चिमी अफ्रीका, मसाई जनजाति केन्या। इसका जो सही आंसर है सेमांग जनजाति जो है वह पश्चिमी अफ्रीका में नहीं पाई जाती है, बल्कि ये मलेशिया में पाई जाती है, मलेशिया में पाई जाती है। बाकी सभी सुमिलित हैं। माया जनजाति जो है ये मध्य अमेरिका में, खिरगीज आपका मध्य एशिया में, मसाई जनजाति जो आपके केन्या में पाई जाती है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर आपको सुमिलित करना है। एक तरफ अनुच्छेद दिया गया है और दूसरी तरफ जो है राज्य दिए गए हैं। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। अनुच्छेद 371 में महाराष्ट्र और गुजरात के लिए विशेष प्रावधान का वर्णन किया गया है। इसी प्रकार से अनुच्छेद 371 सी में मणिपुर के लिए विशेष प्रावधान का वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 371 आई में गोवा के लिए विशेष प्रावधान का वर्णन किया गया है और अनुच्छेद अनुच्छेद 371 जे में कर्नाटक के लिए विशेष प्रावधान का जो है वर्णन किया गया है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर चार घटनाक्रम दिया गया है जिसे आपको कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है। सी आर फार्मूला, अगस्त प्रस्ताव की घोषणा, वेवेल योजना, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। सी आर फार्मूला जो है यह वर्ष 1944 में आया था। अगस्त प्रस्ताव की जो घोषणा हुई थी वह वर्ष 1940 में हुई थी और वेवेल योजना जो है प्रस्तुत की गई थी वह वर्ष 1945 में की गई थी और फॉरवर्ड ब्लॉक की जो स्थापना की गई थी सुभाष चंद्र बोस द्वारा वह वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी। तो इसमें सबसे पहले आपका फॉरवर्ड ब्लॉक आएगा, दूसरे आपका अगस्त प्रस्ताव आएगा, तीसरे स्थान पर सी आर फार्मूला आएगा और चौथे स्थान पर आपका वेवेल योजना आएगी। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संदर्भ में यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है। इसके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष इसके पदेन सदस्य होते हैं। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, केवल दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाती है वह राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और इसकी जो सिफारिश करते हैं वह प्रधानमंत्री करते हैं इसकी सिफारिश। इसका दूसरा स्टेटमेंट यह, यह भी सही है कि राष्ट्रीय महिला आयोग की जो अध्यक्ष होती हैं वह इसके पदेन सदस्य भी होते हैं। इसके दोनों स्टेटमेंट हैं वह सही है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की जो स्थापना की गई थी वह वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना की गई थी और इसके जो इसके जो पहले जो चेयरमैन थे वह रंगनाथ मिश्रा जी थे। रंगनाथ मिश्रा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के पहले अध्यक्ष थे और वर्तमान में जो इसके चेयरमैन हैं वह अरुण कुमार मिश्रा जी हैं। अरुण कुमार मिश्रा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं और इसका जो मुख्यालय है वह नई दिल्ली में स्थित है। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है। इसके अध्यक्ष व सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वह पाँच साल का होता है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। फिलिप वक्र किसके बीच जो है संबंध दिखाता दिखाता है? वृद्धि और समानता, मांग और आपूर्ति, मुद्रास्फीति और बेरोजगारी या मुद्रास्फीति और मांग। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी फिलिप वक्र जो है यह मुद्रास्फीति और बेरोजगारी को दर्शाता है और इसे जो है फिलिप्स द्वारा वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में जो है तैयार किया गया था और यह बेरोजगारी दर और मुद्रास्फीति दर के बीच एक व्युत्क्रम संबंध को दिखाता है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। निम्नलिखित में से किस झील से होकर विषुवत रेखा गुजरती है? कैस्पियन सागर, काला सागर, विक्टोरिया झील या सुपीरियर झील? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी विक्टोरिया झील से होकर जो है विषुवत रेखा गुजरती है। आप लोगों को आसानी से समझ आए इसलिए यहाँ पे मैप का प्रयोग किया गया है। और ये आपकी विषुवत रेखा, विषुवत रेखा और ये आपकी विक्टोरिया झील है। तो विक्टोरिया झील से होकर जो है विषुवत रेखा गुजरती है। कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि विक्टोरिया झील किन देशों में फैली है, तो उनमें आपका केनिया है, तंजानिया है और युगांडा। केनिया, तंजानिया और युगांडा में जो है विक्टोरिया झील फैली फैली हुई है और युगांडा में। और विक्टोरिया झील जो है ये दुनिया की सबसे मीठे पानी वाली दूसरी नंबर की झील है। और एक फैक्ट और आप लोग जान लीजिए कि यह क्षेत्रफल दृष्टि से देखा जाए तो दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी जो है झील है। पहले जो सबसे बड़ी झील है वह आपका क्षेत्रफल में कैस्पियन सागर है, दूसरे स्थान पर सुपीरियर झील है और तीसरे स्थान पर जो नंबर आता है वह आपका विक्टोरिया झील का आता है। मीठे पानी में जो सबसे बड़ी झील है वह आपकी सुपीरियर झील है।
मीठे पानी जो है सबसे बड़ी झील वो सुपीरियर झील है, दूसरे स्थान पर विक्टोरिया झील है। और विक्टोरिया झील से ही जो है नील नदी का उद्गम होता है। श्वेत नील नदी का जो उद्गम होता है वह विक्टोरिया झील से ही होता है और यह आपके अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, UPPSC prelim, BPSC सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आरबीआई के संदर्भ में यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना की गई थी। रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय प्रारंभ में कोलकाता में स्थापित किया गया था। इसके पूर्णकालिक सदस्यों में एक गवर्नर होते हैं और चार उप गवर्नर होते हैं। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या उपरोक्त सभी कथन। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है कि भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस के प्रावधान के अनुसार इसकी जो स्थापना की गई थी वह एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में इसकी स्थापना की गई थी और इसके लिए जो है हिल्टन यंग कमीशन 1936 में जो है इसकी सिफारिश की गई थी उसके द्वारा। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। दूसरा स्टेटमेंट भी यह भी सही है कि रिजर्व बैंक का जो केंद्रीय कार्यालय जो प्रारंभ में स्थापित किया गया था वो कोलकाता में इसका मुख्यालय स्थापित किया गया था। बाद में उन्नीस सौ सैंतीस में जो इसका मुख्यालय हस्तांतरित किया गया था और वह वर्तमान में मुंबई में है, मुंबई में, और यह आपका उन्नीस सौ सैंतीस में इसका मुख्यालय बदल कर किया गया था। इसके पूर्णकालिक सदस्यों में एक गवर्नर होते हैं और चार जो है उप गवर्नर होते हैं। तो यह भी स्टेटमेंट उसका सही है। तो इसके जो सभी जो कथन है वह सही है। आरबीआई जो पहले जो गवर्नर बने थे वह ऑसबॉर्न स्मिथ जो है पहले गवर्नर बने थे और वर्तमान में जो गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी, ये आरबीआई के पच्चीसवें गवर्नर हैं, पच्चीसवें गवर्नर हैं। और बाद में जो है एक जनवरी वर्ष उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण भी किया गया था। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। किस राज्य सरकार द्वारा आठवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तकों में भारत की पहली महिला मुस्लिम शिक्षिका फातिमा शेख के योगदान पर एक पाठ शुरू किया है? कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? तो यह जो शुरू किया गया है यह आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। फातिमा शेख जो है यह एक महान समाज सुधारक थी। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। यहाँ पर चार राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश दिए गए हैं। इसमें आपको बताना है किसकी जो सीमा है वह चीन के साथ लगती है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और नागालैंड दिया गया है। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए।
चीन से जो है भारत कुल पाँच राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों की सीमा लगती है। उनमें आपका लद्दाख है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, सिक्किम है और अरुणाचल प्रदेश है। आप लोगों को आसानी समझ में आए इसलिए मैप का प्रयोग किया गया है। यह आपका लद्दाख है, लद्दाख की सीमा है। दूसरा आपका हिमाचल प्रदेश सीमा है, तीसरा आपका उत्तराखंड है, चौथा आपका सिक्किम है और पांचवा आपका अरुणाचल प्रदेश है। तीन पांचों जो है राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों की सीमा आपके चीन से लगती है, चीन से लगती है। तो इसमें आपका हिमाचल प्रदेश है और आपका उत्तराखंड है, केवल दो और तीन, केवल दो और तीन ऑप्शन बी में दिया गया है जो सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर आपको पहचानना कौन सही सुमिलित नहीं है। प्रश्न तो सबसे इंपॉर्टेंट यही बनता है कि यहाँ पर सुमिलित पूछा जा रहा है कि कौन नहीं सुमिलित पूछा जा रहा है, ये आपको ध्यान देना है। कजरी महोत्सव मिर्जापुर, कल्कि महोत्सव आगरा, सुलह कुल महोत्सव संभल। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या उपरोक्त सभी। तो इसमें पूछा जा रहा है कौन सुमिलित नहीं है। कजरी महोत्सव जो है यह मिर्जापुर में होता है, यह सही बात है। कल्कि महोत्सव यह आगरा में नहीं होता बल्कि संभल में होता है, और सुलह कुल महोत्सव जो है यह आगरा में होता है। तो यह दोनों सुमिलित नहीं है, दूसरा और तीसरा, केवल दो और तीन जो है यह सुमिलित नहीं है। सुलह कुल महोत्सव जो है यह आगरा में आयोजित किया जाता है और यह हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक भी कहा जाता है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कौन सही सुमिलित नहीं, इसको ध्यान दीजिएगा आप लोग। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं? कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं भारत के पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव। और इनका जो कार्यकाल रहा मुख्यमंत्री के रूप में वह वर्ष 1971 से 1973 तक इनका कार्यकाल मुख्यमंत्री के रूप में रहा और यह भारत के प्रधानमंत्री बने थे वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से वर्ष उन्नीस सौ छियानवे तक इनका कार्यकाल रहा प्रधानमंत्री के तौर पर। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। प्रश्न छोटा है प्रश्न, लेकिन इंपॉर्टेंट इस प्रकार से परीक्षा में आपके पूछे जा सकते हैं। आते हैं अगला प्रश्न लोग। न्यूनतम समर्थन मूल्य संदर्भ में यहाँ पर दो दो स्टेटमेंट दिया गया है। इसमें खरीफ की जो है चौदह फसलें और रबी की कुल छः फसलें शामिल होती हैं। केवल एक वाणिज्यिक फसल गन्ना जो है एमएसपी के अंतर्गत आता है। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। न्यूनतम समर्थन मूल्य के अंतर्गत कुल चौदह खरीफ, छः रबी और दो जो है वाणिज्यिक फसलें आती हैं। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। दूसरा स्टेटमेंट गलत है। इसमें जो है जो गन्ना आता हुआ एमएसपी एमएसपी के अंतर्गत नहीं आता है, बल्कि यह उचित लाभकारी मूल्य जिसे एफआरपी के नाम से जाना जाता है उसके अंतर्गत ही आता है। तो इसका दूसरा स्टेटमेंट नहीं है, दूसरा जो स्टेटमेंट वह गलत है। और न्यूनतम समर्थन मूल्य कृषि लागत और मूल्य आयोग इसे जारी करता है और उसकी जो स्थापना हुई है वह वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना हुई है और यह जो है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है।
तो केवल जो है एक इसका स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन ए सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक पौधे को सहारा देते हैं और भोजन संग्रहित करते हैं? ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी पैरेन्काइमा ऊतक जो होते हैं वह पौधे को सहारा देते हैं और भोजन संग्रहित करते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। इसमें एक कोलेंकाइमा ऊतक है, यह जो है पौधे को अस्थायित्व देता है और लचीलापन लाता है। प्रश्न यहाँ पर पूछ रहा है कि सहारा देना और भोजन संग्रहित करना है, यह जो कार्य होता है यह पैरेन्काइमा ऊतक करता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। विटामिन बी और सी वसा में घुलनशील होते हैं, विटामिन ए डी ई के पानी में घुलनशील होते हैं। इसमें आपको बताना है कौन सा कथन जो है सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर जो पहला स्टेटमेंट यह भी गलत है और यहाँ पर जो दूसरा स्टेटमेंट यह भी गलत है। यहाँ पर जो है इंटरचेंज है, विटामिन बी और सी जो है यह वसा में नहीं घुलनशील होते, यह बल्कि पानी में घुलनशील होते हैं। और विटामिन ए डी ई के जो है ये आपके वसा में घुलनशील होते हैं। तो इसमें कोई भी जो स्टेटमेंट है वह सही नहीं है। परीक्षा में आपके इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। उत्तर प्रदेश में स्थानीय निकाय चुनावों में अन्य पिछड़ा वर्ग का आरक्षण तय करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसकी अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया है? न्यायमूर्ति राम अवतार सिंह, न्यायमूर्ति संजय सिंह, न्यायमूर्ति राजेश बिंदल या न्यायमूर्ति रविशंकर झा। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए न्यायमूर्ति राम अवतार सिंह की अध्यक्षता में जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने स्थानीय निकाय चुनावों में अन्य पिछड़ा वर्ग का आरक्षण तय करने के लिए पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया है और इसका जो कार्यकाल होगा वह छः माह का होगा और इसमें कुल पाँच सदस्य हैं और इसमें जो चेयरमैन है वह न्यायमूर्ति राम अवतार सिंह जी हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आरएसी कंपनी द्वारा आज़ादी के महोत्सव को महोत्सव के तहत 28 दिसंबर 2022 को कहां पर बिजली उत्सव का आयोजन किया गया है? असम, त्रिपुरा, मेघालय या नागालैंड? तो इसका जो आयोजन किया गया है आरएसी कंपनी द्वारा वह असम में किया गया है और यह असम के यह असम के बक्सा एक जिला है, वहां पर इसका आयोजन किया गया है। बक्सा जिला में इसका आयोजन किया गया है। और आरएसी कंपनी जो है यह एक महारत्न कंपनी है, महारत्न कंपनी है। और वर्तमान में भारत में कुल बारह महारत्न कंपनियां हैं, जिनमें आपका आरएसी भी है। और आरएसी कंपनी जो स्थापना हुई है वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई है और यह बारहवीं कंपनी बनी है महारत्न का दर्जा दर्जा जो है प्राप्त करने वाली। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। उत्तर प्रदेश की पहले महिला पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह कहाँ पर तैनात की गई हैं? गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, मेरठ या लखनऊ? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए गौतम बुद्ध नगर में उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह को तैनात किया गया है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
आर्द्र भूमि में क्या क्या शामिल होता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, चार स्वैम्प, डेल्टा, एस्चुरी और मैंग्रोव। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। आर्द्र भूमि में स्वैम्प भी होता है, डेल्टा भी होता है, एस्चुरी और मैंग्रोव सभी जो है इसमें शामिल होते हैं। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। प्रत्येक वर्ष जो है विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है और ये आपका दो फरवरी को मनाया जाता है और वर्ष 2022 में भी इसे आयोजित किया गया था दो फरवरी को। और इस बार जो थीम रखी गई थी वह wetlands action for people and nature इसकी थीम रखी गई थी। और भारत में बात करते हैं आर्द्रभूमि की, तो भारत में कुल पचहत्तर वेटलैंड हैं और सबसे अधिक वेटलैंड है वो आपका तमिलनाडु में है। तमिलनाडु में सबसे अधिक वेटलैंड है और टोटल कितने हैं? टोटल आपका चौदह वेटलैंड है, सबसे ज़्यादा जो है यूपी में, अ, इंडिया में। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि यूपी में वर्तमान में कितने वेटलैंड हैं, इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। निम्नलिखित में कौन भारत के संविधान में राजनीति के निदेशक सिद्धांतों में शामिल है? नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना, राष्ट्रीय महत्व के संस्मारकों का संरक्षण। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। भारत के संविधान में राजनीति के निदेशक सिद्धांतों का जो वर्णन किया गया है वह भाग चार में किया गया है और उसमें जो है नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता का जो वर्णन किया गया है वह आर्टिकल चौवालीस में किया गया है। और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना यह जो उल्लेख किया गया है वह आर्टिकल इक्यावन में किया गया है। और राष्ट्रीय महत्व के संस्मारकों का संरक्षण करना जो है यह आर्टिकल उनचास में इसका वर्णन किया गया है। और संविधान में राजनीति निर्देशक सिद्धांत का जो वर्णन किया गया है वह भाग चार में किया गया है और यह आपका आर्टिकल बारह से सॉरी आर्टिकल जो है छत्तीस से इक्यावन तक जो है इसका वर्णन किया गया है। आर्टिकल छत्तीस से इक्यावन तक राजनीति निर्देशक सिद्धांतों का वर्णन किया गया है और इसे जो है आयरलैंड से लिया गया है। हमारे संविधान में आयरलैंड से राज्य के नीति से सिद्धांतों को जोड़ा गया है और यह जो है न्यायालय में न्यायोचित नहीं होता है, राज्य के नीति से सिद्धांत। इस प्रकार जो है सभी जो है इसका सही आंसर हो जाए, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर संविधान समिति दी गई है और उनके अध्यक्षों के साथ यहाँ पर सुमिलित किया गया है। आपको बताना कौन सा जोड़ा जो है सही सुमिलित नहीं है। प्रारूप समिति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, संघ शक्ति समिति जवाहरलाल नेहरू, प्रांतीय संविधान समिति सरदार पटेल, संचालन समिति का जेबी कृपलानी। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, संचालन समिति के जो अध्यक्ष थे वह जेबी कृपलानी नहीं थे बल्कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे।
राजेंद्र प्रसाद जी थे संचालन समिति के अध्यक्ष। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी वह 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक हुई थी और अंतिम जो बैठक हुई थी वह आपकी 24 जनवरी 1950 को अंतिम बैठक हुई थी। और कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है टोटल कितनी संविधान की संविधान सभा की बैठक हुई थी, तो आपकी 22 संविधान सभा की टोटल बैठक हुई थी, जिनमें पहली आपकी 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। आते हैं अगला प्रश्न लोग। समुद्र शक्ति अभ्यास के संबंध में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। यह एक वायुसेना अभ्यास है और यह भारत और इंडोनेशिया के बीच आयोजित किया जाता है। केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका जो पहला स्टेटमेंट है यह गलत है। समुद्र शक्ति जो अभ्यास है यह वायुसेना अभ्यास नहीं, यह नौसेना अभ्यास है, नौसेना अभ्यास है। और इसका दूसरा स्टेटमेंट यह सही है, समुद्र शक्ति अभ्यास यह भारत और इंडोनेशिया के बीच नौसैनिक अभ्यास है। तो केवल जो है दूसरा ऑप्शन इसका सही होगा। और इसका जो पहला संस्करण आयोजित किया गया था वो वर्ष 2018 में इसका पहला संस्करण आयोजित किया गया था। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। सौवां संवैधानिक संशोधन एक्ट किनके बीच लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट से संबंधित है? भारत और नेपाल, भारत और म्यांमार, भारत और भूटान या भारत और बांग्लादेश। तो यह जो संबंधित है सौवां संविधान संशोधन, यह भारत और बांग्लादेश के बीच लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट से संबंधित है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। और यह जो संशोधन हुआ था वह 2015 में यह संशोधन हुआ था और इस संशोधन के तहत बांग्लादेश को भारत से जो है 111 परिक्षेत्र मिला और भारत को जो है बांग्लादेश से इसके परिप्रेक्ष्य में इक्यावन जो परिप्रेक्ष्य मिला था, परिक्षेत्र मिला था। और ये आपके भारत और बांग्लादेश के मध्य एग्रीमेंट है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल छः महीने से अधिक नहीं हो सकता। दूसरा जो स्टेटमेंट है, राज्यसभा में किसी भी कार्य को करने के लिए गणपूर्त गणपूर्त सदस्यों की जो संख्या है वह पचपन है। इसमें आपको बताना है कौन सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो पहला जो स्टेटमेंट है वह सही है। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल जो होता है वह छः माह से अधिक नहीं हो सकता है। अर्थात जो है संसद की वर्ष में कम से कम दो बैठक आयोजित की जा की जानी चाहिए। इसका जो पहला स्टेटमेंट है सही है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि संसद में प्रत्येक वर्ष जो है तीन बैठक आयोजित की जाती है, जिनमें आपका एक होता है बजट सत्र, दूसरा होता है मानसून सत्र और तीसरा आपका होता है कालीन सत्र होता है। दूसरा जो स्टेटमेंट यह गलत है कि राज्यसभा में जो है गणपूर्त जो सदस्यों की संख्या होती है वह पचपन नहीं होती है, बल्कि वह पच्चीस होती है। और गणपूर्त गणपूर्त जो सदस्यों की संख्या होती है वह कुल सदस्यों का एक बटा दस भाग होता है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि राज्यसभा में जो अधिकतम संख्या है सदस्यों की वह आपका दो सौ पचास है और दो सौ पचास के बटा दस आप निकालेंगे तो आपका पच्चीस जो सदस्य होंगे। इसी प्रकार से लोकसभा में जो सदस्यों की जो संख्या है जो गणपूर्व सदस्यों की संख्या है वो आपकी पचपन है। तो इस प्रकार जो है केवल एक सही है। राज्यसभा में जो गणपूर्व सदस्यों की संख्या वह पच्चीस है और लोकसभा में आपकी पचपन है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण क्या होता है? श्यानता, तापमान, पृष्ठ तनाव या घनत्व। तो इसका जो कारण होता है वह पृष्ठ तनाव कारण द्रव बूंद जो है वह संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र में स्थिर हो जाती है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। खजुराहो के मंदिरों के संदर्भ में यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। इसका निर्माण चंदेल शासकों द्वारा किया गया था। यह वेसर शैली में बना है। उन्नीस सौ छियासी में इसे यूनेस्को विश्व विरासत स्थल जो है घोषित किया गया है। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो और तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट है वह सही है। खजुराहो के जो मंदिर का निर्माण है वह चंदेल शासकों द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। इसका दूसरा स्टेटमेंट गलत है। यह वेसर शैली में नहीं बनाया गया था बल्कि यह नागर शैली में बनाया गया था। यह नागर शैली में बनाया गया था। और इसका जो तीसरा स्टेटमेंट यह सही है कि उन्नीस सौ छियासी में से जो है यूनेस्को विश्व विरासत स्थल जो है घोषित किया गया था। तो इसका जो पहला और तीसरा जो स्टेटमेंट है वह सही है। और यह वर्तमान में जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। मध्य प्रदेश में स्थित है। और यह जो मंदिर है यह हिंदू और जैन धर्म को समर्पित है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वदेशी का प्रस्ताव पारित किया गया था? कलकत्ता अधिवेशन 1906, सूरत अधिवेशन 1907, बनारस अधिवेशन 1905 या मद्रास अधिवेशन 1908। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए कलकत्ता अधिवेशन 1906 में जो है स्वदेशी प्रस्ताव को पारित किया गया था और इसकी जो अध्यक्षता है वह दादा भाई नौरोजी ने की थी। दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की थी। अगर प्रश्न यही पूछता कि प्रस्ताव किस अधिवेशन में लाया गया था तो जो प्रस्ताव लाया गया था वह बनारस अधिवेशन 1905 में प्रस्ताव लाया गया था, परंतु यहाँ पे जो है पारित पूछा, इसलिए इसका जो आंसर होगा वह कलकत्ता अधिवेशन 1906 होगा। और बनारस अधिवेशन जो 1905 में आयोजित किया गया था इसकी अध्यक्षता है वह गोपाल कृष्ण गोखले ने इसकी अध्यक्षता की थी। और कलकत्ता अधिवेशन 1906 में स्वराज, बहिष्कार आंदोलन, स्वदेशी और राष्ट्रीय शिक्षा के प्रस्ताव जो है वह पारित किया गया था। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, नीति आयोग ने हरिद्वार को सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया है। आकांक्षी जिला कार्यक्रम वर्ष 2019 में शुरू किया गया था और इसकी रैंकिंग कुल पाँच सामाजिक आर्थिक विषयों पर आधारित होती है। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो और तीन।
इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। नीति आयोग ने अभी हाल ही में जो रैंकिंग जारी की गई है उसमें हरिद्वार को जो है सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया है। इसका दूसरा स्टेटमेंट गलत है। आकांक्षी जिला, आकांक्षी जिला कार्यक्रम नीति आयोग ने वर्ष 2019 में नहीं बल्कि यह 2018 में उन्होंने यह कार्यक्रम शुरू किया था। और इस कार्यक्रम जो उद्देश्य था वह देश के कुछ अविकसित जिलों को तेजी से विकसित करना इसका उद्देश्य था। और इसका जो तीसरा स्टेटमेंट यह भी सही है। इसकी रैंकिंग जो है कुल पाँच सामाजिक आर्थिक विषयों पर आधारित है। इनमें आपका स्वास्थ्य व पोषण, शिक्षा, वित्तीय समावेशन और कौशल विकास, जल और कृषि संसाधन और बुनियादी ढांचा। तो टोटल जो है पांच सामाजिक आर्थिक विषयों पर आधारित है नीति आयोग के आकांक्षी जिला कार्यक्रम की जो है रैंकिंग के लिए। तो इसके जो है पहला और तीसरा सही है, तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आप लोग जान लीजिए कि यूपी में कुल कितने आकांक्षी जिले हैं। यूपी में टोटल जो है आठ आकांक्षी जिले हैं और पूरे देश में वर्तमान में जो कुल 117 आकांक्षी जिले हैं। और इन आकांक्षी जिलों में आपका चित्रकूट है, बलरामपुर है, बहराइच है, सोनभद्र, श्रावस्ती, चंदौली, सिद्धार्थनगर और आपका फतेहपुर। तो टोटल जो है आठ आकांक्षी जिला है उत्तर प्रदेश में और पूरे देश में टोटल एक सौ सत्रह एक सौ सत्रह जिला है। और यह जो कार्यक्रम है नीति आयोग ने वर्ष 2018 में शुरू किया गया था। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। भारत के संविधान में नियंत्रक और महालेखा परीक्षा की चर्चा अनुच्छेद 78 में की गई है। नियंत्रक और महालेखा परीक्षा कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ वर्ष आयु तक होता है। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका जो पहला स्टेटमेंट यह गलत है। भारत के नियं-, भारत संविधान में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की जो चर्चा की गई है वह आर्टिकल अठहत्तर में नहीं की गई है, बल्कि इसकी नियुक्ति आदि का जो वर्णन है वह एक सौ अड़तालीस में की गई है। आर्टिकल भारत के संविधान एक सौ अड़तालीस में जो है नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के नियुक्ति आदि के बारे में जो है वर्णन किया गया है। और इसकी जो नियुक्ति है वह राष्ट्रपति करता है। इसकी नियुक्ति जो है वह राष्ट्रपति करता है और इसको पद से हटाता भी जो आपका राष्ट्रपति ही है। और नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो होता है वह केंद्र सरकार व राज्य राज्य सरकार के खर्चों की जो है परीक्षण करता है। इसका दूसरा स्टेटमेंट यह सही है। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का जो कार्यकाल होता है वह या तो छः वर्ष होता है या पैंसठ वर्ष वर्ष तक की आयु तक होता है। तो इसका जो केवल दो, इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। चार देशों के समूह जी फोर के संदर्भ में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। यह एक समूह है जो यूएनएससी के अस्थायी सदस्य बनने की इच्छुक हैं। दूसरा जो स्टेटमेंट है इसमें ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, ब्राजील और जापान शामिल है। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है।
कि जी फोर में जो जी फोर जो संगठन है यह यूएनएससी के अस्थायी सदस्य बनने की इच्छुक हैं और इसका दूसरा स्टेटमेंट यह गलत है। इसमें जो है जापान, जर्मनी, ब्राज़ील और भारत शामिल शामिल है। जापान, जर्मनी, ब्राज़ील और भारत शामिल है। तो इसका केवल दो इसका आंसर हो जाएगा। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कुल टोटल जो है पंद्रह सदस्य होते हैं, जिनमें आपका पाँच अस्थायी होता है और दस अस्थायी होता है। और इन पाँच अस्थायी सदस्यों में आपका अमेरिका है, रूस है, चीन है, फ्रांस है और आपका यूके है। और अस्थायी जो सदस्य होते हैं, जो दस चुने जाते हैं, यह दो वर्ष के कार्यकाल के लिए चुने जाते हैं, जिनमें भारत भी चुना जाता है और भारत टोटल जो है आठ बार अस्थायी सदस्य चुना गया है। यह भी फैक्ट आप लोग नोट कर लीजिएगा। तो केवल इसका बी ऑप्शन सही होगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। कुषाण शासक कनिष्क सिक्कों पर किसका अंकन मिलता है? महावीर स्वामी का, शिव का, नंदी का या बुद्ध का? तो यह जो अंकन मिलता है यह गौतम बुद्ध जी का मिलता है कुषाण शासक कनिष्क सिक्कों पर। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि चौथी बौद्ध संगीत जो आयोजित की गई थी वह कश्मीर कुंडलवन में आयोजित की गई थी और यह जो है कनिष्क के समय में आयोजित की गई थी और उसकी अध्यक्षता जो है वह वसुमित्र वसुमित्र ने की थी। और इसी में जो है बौद्ध जो बौद्ध जो धर्म है यह दो भाग में विभाजित होता है, एक आपका हीनयान और दूसरा आपका महायान में विभाजित होता है। और बौद्ध संगीत आपका कश्मीर कुंडलवन में आयोजित की गई थी। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। यहाँ पर छह देश दिया गया है, इसमें आपको बताना है कौन जो है खाड़ी सहयोग परिषद के सदस्य देश हैं। Oman, Kuwait, Iraq, Bahrain, Qatar, UAE. इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। खाड़ी सहयोग परिषद की जो स्थापना की गई थी वो वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में की गई थी और इसके जो है कुल जो सदस्य देश हैं वो आपके छः हैं। इनमें आपका सऊदी अरब है, संयुक्त अरब अमीरात है, कतर है, कुवैत है, ओमान और बहमीन बहरीन है। यहाँ पर आप लोगों को आसानी से समझ यहाँ पर मैप का प्रयोग किया गया है। ये आपका कुवैत है, सऊदी अरब है, बहरीन है, ओमान है, यूएई आपका है, ये आपका ओमान है और ये आपका कतर है। तो टोटल जो है छः सदस्य देश हैं खाड़ी सहयोग परिषद के और इसकी जो स्थापना है वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना की गई थी। तो इसमें आपका इराक नहीं है, जिनमें तीन नहीं है, वो आपका सही आंसर हो जाएगा और ये आपका बी में नहीं है, इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर चार धाराएं दी गई है, इसमें आपको बताना है कौन सी धारा जो है गर्म धारा है, हम्बोल्ट, लेब्राडोर, केनारी या गल्फ। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी गल्फ स्ट्रीम जो है यह एक गर्म धारा है और यह जो है मैक्सिको खाड़ी में उत्पन्न होती है और उत्तर पूर्व दिशा में यूरोप के तटों तक जो है यह प्रभावित होती है, प्रवाहित होती है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। बाकी आपका हम्बोल्ट, लेब्राडोर और केनारी जो है ये सभी ठंडी धाराएं हैं, ठंडी धाराएं हैं। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है।
यहाँ पर सिंधु सभ्यता के चार स्थल दिया गया है और उससे संबंधित राज्य दिया गया है। इसमें आपको बताना है कौन सही जो है सुमेलित नहीं है। धौलावीरा गुजरात, रोपड़ पंजाब, कालीबंगन कर्नाटक, राखीगढ़ी हरियाणा। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी कालीबंगा जो है यह कर्नाटक में नहीं बल्कि यह राजस्थान में है और यह राजस्थान के हनुमानगढ़ जिला में इसका विस्तार है और इसकी जो खोज है वह अमलानंद घोष ने की थी। अमलानंद घोष ने कालीबंगा की खोज की थी। यहाँ पर जो, यहाँ पर जो है लकड़ी के हल प्राप्त हुए थे, जुते हुए खेत प्राप्त हुए थे कालीबंगा से। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु कौन थे? सैयद गयासुद्दीन, ख्वाजा हारून, निजामुद्दीन औलिया या शेख अली बिन उस्मान? इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी ख्वाजा हारून जो थे यह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु थे और यह जो है मोहम्मद गोरी के साथ भारत आए थे। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। मिशन जागृत किस संस्थान ने शुरू किया है? सेबी, नीति आयोग, रामकृष्ण मिशन या आर्य समाज? तो यह जो मिशन है यह रामकृष्ण मिशन ने शुरू किया है मिशन जागृत को, और इसे जो शुरू किया है वह केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने जो है स्कूली छात्रों के लिए यह कार्यक्रम शुरू किया है और यह जो कार्यक्रम है यह रामकृष्ण मिशन का है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। और इसका जो उद्देश्य है वह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2022 के अनुरूप बच्चों के समग्र विकास के लिए शुरू किया गया है और इसके तहत जो है पाँचवीं तक छात्रों को जो है समग्र जो है विकास किया जाएगा इसके तहत, मिशन जागृति के तहत। बात कर लेते हैं हम लोग रामकृष्ण मिशन की। तो रामकृष्ण मिशन की जो स्थापना है वह अठारह सौ सत्तानवे में स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। यहाँ पर चार एंजाइम दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है कौन सा एंजाइम जो है वह वसा के पाचन में सहायक है। ट्रिप्सिन, लाइपेज, टाइलिन या लाइसोजाइस, लाइसोजाइम। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी लाइपेज जो है यह वसा के पाचन में सहायक है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और लाइपेज को जो है अग्न्याशय जो है स्रावित करता है, अग्न्याशय जो है वो स्रावित करता है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। पंचायती राज संबंधित यहाँ पे चार समितियां दी गई हैं, इनको आपको कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। एल एम सिंह सिंघवी समिति, जी वी के राव समिति, अशोक मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। बलवंत राय मेहता समिति जो स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना की गई थी। अशोक मेहता समिति जो गठित की गई थी वह उन्नीस सौ सतहत्तर में की गई थी। जी वी के राव समिति की जो गठन किया गया था वह उन्नीस सौ पचासी में इसका गठन किया गया था। और एल एम सिंघवी समिति का जो गठन किया गया था वह उन्नीस सौ छियासी में इसका गठन किया गया था। तो इस प्रकार जो है इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन सबसे पहले आपका चार आएगा जो ऑप्शन बी में दिया गया है। इस प्रकार चौरानवे का जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी होगा। पंचायती राज की जो शुरुआत की गई थी वो भारत में वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर जिले में इसकी जो शुरुआत की गई थी और उस समय जो है भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी थे, उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में इसकी शुरुआत की थी राजस्थान के नागौर जिला में। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। तेज और अधिक समावेशी विकास किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था? ग्यारहवीं, पांचवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, दसवीं या आठवीं? तो यह जो उद्देश्य था तेज और अधिक समावेशी विकास, यह ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था और इसका जो कार्यकाल था वर्ष 2007 से 12 तक इसका जो है टाइम पीरियड रहा है। और इसकी जो रूपरेखा उन्होंने बनाई थी वह सी रंगराजन ने बनाई थी इसकी रूपरेखा ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में भारत और बांग्लादेश ने मंत्री स्तरीय संयुक्त नदी आयोग के अड़तीसवीं अड़तीसवीं बैठक के दौरान कुशियारा नदी के अंतरिम जल बंटवारे पर समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। भारत बांग्लादेश संयुक्त नदी आयोग का गठन 1975 में किया गया था। इसमें आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है कि भारत और बांग्लादेश ने मंत्री स्तरीय मंत्री स्तरीय संयुक्त नदी आयोग की अड़तीसवीं बैठक के दौरान जो है कुशियारा नदी के अंतरिम जल बंटवारे पर जो है हस्ताक्षर किया है। इसका जो दूसरा स्टेटमेंट यह गलत है क्योंकि भारत बांग्लादेश संयुक्त नदी आयोग का गठन 1975 में नहीं किया गया था बल्कि उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। तो इसका जो है केवल एक इसका सही होगा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। JP movements emergency and India's second freedom नामक जो पुस्तक है ये किसने लिखी है? M G Ranade, S N Banerjee, M G Devasahayam या जे पी नारायण? तो यह जो पुस्तक लिखी है यह एम जी देवासहायम ने लिखी है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद एफ डी एस सी के संदर्भ में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। इसका जो गठन वह वर्ष 2000 में किया गया था और रिजर्व बैंक के गवर्नर इसके अध्यक्ष होते हैं। केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट यह गलत है। इसका जो गठन किया गया था वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद जो गठन किया गया था वह वर्ष 2010 में इसका गठन किया गया था। और इसका दूसरा स्टेटमेंट यह भी गलत है, आरबीआई गवर्नर इसके अध्यक्ष नहीं होते हैं बल्कि वित्त मंत्री जो है इसके अध्यक्ष होते हैं, वित्त मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। तो इसमें जो है कोई भी स्टेटमेंट जो है वह सही नहीं है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। अखिल भारतीय हरिजन सेवक संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1928, 1932, 1942 या 1919? तो इसकी जो स्थापना हुई थी, इसका जो गठन किया गया था वह वर्ष 1932 में किया गया था, अखिल भारतीय हरिजन सेवक संघ की। और इसका जो गठन है वह दिल्ली में इसका गठन किया गया था और इसे महात्मा गांधी ने इसका गठन किया था।
महात्मा गांधी ने अखिल भारतीय हरिजन सेवक संघ का गठन किया गया था और हरिजन के नाम से जो है महात्मा गांधी जी समाचार पत्र का भी प्रकाशन कर देते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। पूर्वोत्तर क्षेत्र यानी ई में विकास अंतराल को दूर करने के लिए केंद्रीय बजट 2022-23 में पीएम डिवाइन की घोषणा की गई थी और यह जो योजना है यह 100 परसेंट केंद्रीय वित्त पोषित योजना है। इसमें वर्ष 2022-23 से 2025-26 चार साल की अवधि में छाछठ हज़ार करोड़ रुपए जो है परिव्यय परिव्यय होगा। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो और तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट है सही है। पूर्वोत्तर क्षेत्रों में विकास अंतराल को दूर करने के लिए केंद्रीय बजट 2022-23 जो जारी किया गया है उसके अनुसार जो है पीएम डिवाइन की जो घोषणा की गई थी, इसका जो स्टेटमेंट वह सही है। और यह जो योजना है यह पूर्ण रूप से केंद्र केंद्र सरकार द्वारा चालित यह योजना है। और इसका तीसरा स्टेटमेंट यह भी सही है कि वर्ष 2022-23 से 2025-26 तक चार साल की अवधि के लिए इसके इसके तहत जो है कुल छाछठ हज़ार करोड़ रुपए जो है परिव्यय होगा। तो इसके तीनों जो स्टेटमेंट है वह आपके सही है। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है, इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला जो स्टेटमेंट है, प्राकलन समिति संसद की एक तदर्थ समिति है। लोक लेखा समिति का गठन 1950 में हुआ था। केवल एक सही है, केवल दो सही, दोनों सही है, इनमें से कोई नहीं सही है। प्राकलन समिति जो है यह संसद की तदर्थ समिति नहीं बल्कि यह अस्थायी समिति है, अस्थायी समिति है। संसद में प्रकृति के आधार पर समितियां दो प्रकार की होती हैं, एक आपका अस्थायी होता है, दूसरा आपका अस्थायी या तदर्थ समितियां होती हैं। अस्थायी समितियां वे समितियां होती हैं जिनका गठन संसद के अधिनियम द्वारा इसका गठन किया जाता है और इसका जो कार्यकाल होता है, इसका जो कार्य होता है वह अनवरत प्रकृति का इसका कार्य होता है। इनमें आपका लोक लेखा समिति हुई, प्राकलन समिति हुई, सार्वजनिक उपक्रम समिति हुई, कार्य मंत्रणा समिति हुई, ये सभी जो समितियां होती हैं यह अस्थायी समितियां होती हैं। प्राकलन समिति का जो गठन किया गया था वह वर्ष 1950 में इसका गठन किया गया था जॉन मथाई की सिफारिश पर। और प्राकलन समिति में टोटल जो है तीस सदस्य होते हैं और इसके जो सदस्य का, इसके जो अध्यक्ष का, अध्यक्ष की जो नियुक्ति है वह लोकसभा अध्यक्ष इसकी नियुक्ति करता है और टोटल तीसों जो सदस्य होते हैं वह सभी लोकसभा के होते हैं। दूसरा जो स्टेटमेंट है वह गलत है। लोक लेखा समिति जो गठन किया गया था वह वर्ष 1950 में नहीं किया गया था, बल्कि भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत जो है इसका जो गठन है वह वर्ष 1921 में इसका गठन किया गया था लोक लेखा समिति का। इसमें टोटल 22 सदस्य होते हैं, जिनमें 15 जो है वो लोकसभा के होते हैं और सात आपके राज्यसभा के सदस्य होते हैं। और इसकी जो स्थापना है वह वर्ष 1921 में हुई थी। इसमें जो सही कथन वह कोई भी नहीं है, इसलिए जो ऑप्शन डी होगा वह सही होगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
जुलाई 1946 में सृजित की गई कांग्रेस की विशेषज्ञ समिति के सदस्यों में यहाँ पे चार सदस्य दिया गया है। इनमें आपको बताना कौन शामिल नहीं थे। B R Ambedkar, K M Munshi, Humayun Kabir या के टी शाह। संविधान सभा की सामग्री तैयार करने के लिए एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया गया था। उनमें आपका के एम मुंशी जी थे, हुमायूं कबीर थे, के टी शाह थे, गोपाल स्वामी अयंगर थे, आर गाडगिल थे और इसकी जो अध्यक्षता की थी वह पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसकी अध्यक्षता की थी। और इसकी जो है दो बार इसकी बैठकें भी आयोजित की गई थी विशेषज्ञ समिति की। तो इसमें जो है बी आर अंबेडकर जी शामिल नहीं थे। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आए थे हैं अगला प्रश्न लोग। विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 संदर्भ में यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिया गया है। यह रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा जारी की जाती है। विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 ने एफडीआई के मामले में 2021 के लिए शीर्ष 20 मेजबान अर्थव्यवस्थाओं में भारत का जो स्थान बताया है वह सातवां बताया है। वित्तीय वर्ष 2021-22 में अमेरिका भारत के लिए सबसे अधिक एफडीआई स्रोत वाला देश रहा है। वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान देश में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर क्षेत्र में सबसे ज़्यादा विदेशी निवेश हुआ है। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह गलत है। विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 को यह अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष नहीं जारी करता है, बल्कि इसे अंकटाड जारी करता है, जिसका जो फुल फॉर्म होता है अंकटाड जो है इसे जारी करता है। और इसका जो फुल फॉर्म आप लोग जान लीजिए, United Nations United Nation Conference on Trade and Department इसका फुल फॉर्म है। और 2022 की जो रिपोर्ट जारी की गई है यह इसका बत्तीसवां संस्करण इसका जारी किया गया है। और इसकी जो थीम रखी गई थी वह international tax reform and sustainable investment इसकी थीम रखी गई थी। और इसका दूसरा स्टेटमेंट यह सही है। विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 में एफडीआई के मामले में 20 मेजबान कंपनियों में जो है अर्थव्यवस्थाओं में भारत का जो स्थान रखा गया वह सातवां रखा गया। और इसमें जो पहला स्थान पर है वह आपका यूएसए है और दूसरे स्थान पर आपका चाइना है और सातवां जो स्थान आपका अपने भारत देश का है। तीसरा स्टेटमेंट गलत है। वित्तीय वर्ष 2021-22 में जो है अमेरिका नहीं भारत का सबसे बड़ा सबसे अधिक एफडीआई स्रोत वाला देश रहा, बल्कि वह आपका सिंगापुर रहा। सिंगापुर रहा। सिंगापुर जो है वहाँ से भारत को 27 परसेंट एफ प्राप्त हुआ है। दूसरे स्थान पर अमेरिका रहा है। अमेरिका आपका दूसरे स्थान पर जहाँ से आपको 18 परसेंट मिला है। और तीसरे स्थान पर आपका मॉरिशस रहा है। मॉरिशस आपका 16 परसेंट रहा है। इस प्रकार जो है तीसरा स्टेटमेंट गलत है। चौथा स्टेटमेंट आपका सही है। वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान देश में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर क्षेत्र में सबसे ज़्यादा विदेशी निवेश हुआ है। तो यह स्टेटमेंट आपका सही है। तो इस प्रकार जो है दूसरा और चौथा सही है जो ऑप्शन बी में दिया गया है। सबसे ज़्यादा जो एफडीआई प्राप्त हुआ है वह कंप्यूटर सॉफ्टवेयर हार्डवेयर में हार्डवेयर में मिला है। दूसरे स्थान पर आपका सेवा क्षेत्र में मिला है।
सेवा क्षेत्र में टोटल बारह परसेंट और सॉफ्टवेयर में आपका पच्चीस परसेंट एफ प्राप्त हुआ है। और तीसरे स्थान पर आपका ऑटोमोबाइल है, ऑटोमोबाइल जहाँ पर बारह परसेंट जो है वह मिला है एफडीआई। अगर राज्य क्षेत्र में बात की जाए तो सबसे ज़्यादा जो प्राप्त हुआ है एफडीआई वो आपका कर्नाटक में प्राप्त हुआ। कर्नाटक में सबसे ज़्यादा एफडीआई आया। दूसरे स्थान पर आपका दिल्ली है और तीसरे स्थान पर आपका महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र है। सबसे पहले कर्नाटक जहाँ पर तिरपन परसेंट, दिल्ली सत्रह परसेंट और तीसरे स्थान पर आपका महाराष्ट्र है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। बात कर लेते हैं हम लोग अंकटाड के। तो अंकटाड जो है इसकी जो स्थापना हुई है वह वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है वह जिनेवा में इसका मुख्यालय है। तो इस प्रकार हम लोग विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 बारे में जो है सब कुछ जान चुके हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। फोर्ब्स की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली एथलीटों की सूची में सबसे टॉप पर कौन सा खिलाड़ी है? Lionel Messi, LeBron James, Cristiano Ronaldo या नेमार? तो इस रिपोर्ट के अनुसार जो है लियोन मेसी जो है सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली एथलीट है। इसका जो ऑप्शन ई है वह सही है। और इन्होंने टोटल जो है 130 मिलियन अमेरिकी डॉलर की इन्होंने कमाई की है। और दूसरे स्थान पर आपका लेब्रॉन जेम्स हैं। लियोन मेसी जो है ये अर्जेंटीना के हैं, ये अभी आप लोग नोट कर लीजिए, अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं लियोन मेसी। अभी हाल ही में फीफा में जो है इन्होंने गोल्डन बूट का अवार्ड जीता है। गोल्डन बूट का दूसरी बार इन्होंने अवार्ड जीता है लियोन मेसी, जो आपके अर्जेंटीना के हैं। दूसरे जो सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एथलीट हैं वो आपके लेब्रॉन जेम्स हैं और यह बास्केटबॉल के खिलाड़ी हैं और इनके जो कुल इनकम हुई है वह एक सौ इक्कीस दशमलव दो मिलियन डॉलर इनकम हुई है। तीसरे स्थान पर आपका क्रिस्टियानो रोनाल्डो है और चौथे स्थान पर आपका नेमार है। तो यह जो है क्रम वाइज ही यहाँ पर ऑप्शन लिया गया है। चौथे स्थान पर आपका नेमार है और टॉप सौ में जो है वो भारत के एकमात्र खिलाड़ी आपकी विराट कोहली है। विराट कोहली जो है एकमात्र खिलाड़ी जो टॉप सौ में है और इन्होंने जो इनकी जो कुल इनकम हुई है वो आपके दो सौ चौंसठ करोड़ रुपये इन दो सौ बासठ करोड़ रुपये जो है इनकी कुल इनकम हुई है इस रिपोर्ट के अनुसार। और यह एकमात्र खिलाड़ी हैं फोर्ब्स के टॉप सौ में एकमात्र भारतीय हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। मराठा साम्राज्य में सरदेशमुखी में कर के रूप में भू राजस्व का पच्चीस प्रतिशत लिया जाता था। शिवाजी आगरे के किले की कैद से भागे थे। केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका जो पहला स्टेटमेंट है वह गलत है। मराठा साम्राज्य में सरदेशमुखी जो कर होता था वह भू राजस्व का पच्चीस परसेंट नहीं होता था बल्कि दस परसेंट होता था। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट वह गलत है। और मराठा साम्राज्य द्वारा एक कर और लगाया जाता था जो चौथ होता था, जो मराठा आक्रमणों से बचाने के लिए इसे दिया जाता था और यह कुल आय का एक बटा चार, एक बटा चार भाग होता था, एक बटा चार भाग होता था। और सरदेशमुखी जो होता था वह पच्चीस परसेंट लिया जाता था।
इसका दूसरा स्टेटमेंट सही है। औरंगजेब ने शिवाजी को आगरे के जेल में बंद किया था, जहां से वह भाग गए थे, और यह जो घटना हुई थी वह सोलह सौ छाछठ में हुई थी। तो इस प्रकार जो है केवल दो इसका आंसर सही होगा। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। यहाँ चार व्यक्ति दिए गए हैं, इनमें आपको बताना है कौन जो है लोकसभा का अध्यक्ष कभी नहीं रहा। K V K Sundaram, G S Dhillon, Baliram Bhagat या हुकुम सिंह। इस प्रकार के छोटे प्रश्न जो आपको छोटे जरूर नजर आएंगे, लेकिन परीक्षा में यही प्रश्न आपको गलत भी करा देंगे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए के वी के सुंदरम जो है ये लोकसभा कभी भी अध्यक्ष नहीं रहे हैं, बल्कि ये दूसरे चुनाव आयुक्त रहे हैं। यह जो है सेकंड चुनाव आयुक्त रहे हैं। बाकी आपका जी एस ढिल्लो, बलिराम भगत और हुकुम सिंह जो है यह लोकसभा के अध्यक्ष रहे हैं। हुकुम सिंह जो है ये लोकसभा के तीसरे अध्यक्ष रहे हैं, बलिराम ये आपके छठे रहे हैं और जी एस ढिल्लो जो है ये पांचवें लोकसभा अध्यक्ष रहे हैं। और वर्तमान में जो है लोकसभा अध्यक्ष के पद पर ओम बिरला जी हैं, ओम बिरला जी हैं। और पहले जो लोकसभा अध्यक्ष थे वो आपके जी वी मावलंकर जी थे। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। अजंता गुफाओं के संदर्भ में यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिया गया है। अजंता गुफाएं जातक कथाओं से जुड़ी हुई हैं। इन गुफाओं को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया था। इन गुफाओं के चित्रों में नीले रंग की प्रचुरता है। यहाँ पे आपको सही स्टेटमेंट की पहचान करनी है। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो और तीन। अजंता की जो गुफाएं थी इनका जो संबंध है वह जातक गुफाओं से है। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। और अजंता गुफाओं को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में जो है शामिल कर लिया गया है। यह भी आपका स्टेटमेंट सही है। तीसरा जो स्टेटमेंट वह गलत है। इन गुफाओं के चित्रों में नीले रंग की प्रचुरता नहीं थी, बल्कि लाल रंग की प्रचुरता थी। लाल रंग की प्रचुरता थी, बल्कि नीला रंग जो है अनुपस्थित था। तो इस प्रकार जो है केवल एक और दो जो है वह सही होगा। अजंता गुफाएं, और अजंता गुफाएं यह महाराष्ट्र के औरंगाबाद, औरंगाबाद में है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद में है। और यह जो सभी गुफाएं हैं यह बौद्ध स्मारक की गुफाएं हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। यहाँ पर एक पुस्तक है द ड्यूटीज ऑफ मैन। इस पुस्तक को उर्दू में अनुवाद किसने किया था? बिपिन चंद्रपाल, अरविंद घोष, लाला लाजपत राय या बाल गंगाधर तिलक। यह जो पुस्तक है यह इटली के प्रसिद्ध क्रांतिकारी नेता मैजिनी थे, उन्होंने यह पुस्तक लिखी थी द ड्यूटीज ऑफ मैन, और इसका जो उर्दू में अनुवाद किए थे वह लाला लाजपत राय ने इसका जो है उर्दू में अनुवाद किया था। और मैजिनी को जो है लाला लाजपत राय अपना गुरु भी मानते थे। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। कच्छ के तापमान पर चांदी, नाइक्रोम, कांच की प्रतियोगिता प्रतिरोधकता का सही अनुक्रम आपको पहचानना है। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। इन तीनों में जो अनुक्रम होगा प्रतिरोधकता का वह सबसे पहले आपका चांदी आएगा, दूसरे स्थान पर नाइक्रोम आएगा, तीसरे स्थान पर आपका कांच आएगा। तो जो ऑप्शन ए में दिया गया है। और प्रतिरोधकता का कई बार जो है इसका मात्रक भी पूछा गया है। इसका जो मात्रक होता है वह ओम मीटर होता है।
ओ मीटर जो है वह प्रतिरोधकता का मात्रक होता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। हिमाचल प्रदेश में मणिकरण किसके लिए जाना जाता है? सौर ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, जैव ऊर्जा या पवन ऊर्जा? तो यह जो जाना जाता है यह भूतापीय ऊर्जा के लिए माना जो है जाना जाता है मणिकरण, जो हिमाचल प्रदेश में है। यहाँ पर जो है गर्म झरना भी काफ़ी फेमस है और यह भूतापीय ऊर्जा के लिए फेमस है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आगे बढ़ने से आपको बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, UPPSC prelim, BPSC सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दो वस्तुओं के बीच गुरुत्वीय बल पर क्या प्रभाव होगा यदि एक वस्तु के द्रव्यमान को दोगुना कर दिया जाए और दोनों के बीच की दूरी को भी दोगुना कर दिया जाए? ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण का जो नियम है, जो सूत्र है, यह बराबर G M one M two upon R square है। और यहाँ पे जो कहा जा रहा है कि अगर वस्तु का द्रव्यमान को दोगुना कर दिया जाए तो यह जो सूत्र हो जाएगा two M one M two हो जाएगा और दूरी को दोगुना कर दिया जाए, यहाँ पर टू आर हो जाएगा, इसका स्क्वायर कर दिया जाता है। तो पूछा जा रहा है कि बल कितना होगा, तो यहाँ पर यह इससे कैंसिल हो जाएगा, तो यह आपका हो जाएगा M one M two upon two R, अर्थात जो है बल आधा हो जाएगा, जो ऑप्शन सी में दिया गया है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। उत्तराध्ययन सूत्र किस धर्म से संबंधित है? हिंदू, बौद्ध, जैन या पारसी? तो यह जो संबंधित है यह जैन धर्म के श्वेतांबर पंथ का एक धर्म ग्रंथ है, उत्तराध्ययन सूत्र। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मेथनोइक अम्ल सामान्यतः किसमें पाया जाता है? पेशियों में, मूत्र में, चींटी के डंक में या मानव मस्तिष्क में? तो यह जो अम्ल होता है ये चींटियों के डंक में पाया जाता है, मेथनोइक एसिड। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। ये यहाँ पर चार जैन धर्म के तीर्थंकर दिए गए हैं और उनसे संबंधित जो है प्रतीक दिया गया है। इसमें आपको बताना है कौन सही सुमिलित नहीं है। ऋषभदेव, संभवनाथ, अभिनंदननाथ, सुमतिनाथ, गज, अश्व, कपि और क्रौच यहाँ पे दिया गया है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जैन धर्म के टोटल जो है चौबीस तीर्थंकर हुए हैं। पहले आपके ऋषभदेव हुए हैं और अंतिम चौबीसवें जो हुए हैं वह आपके महावीर स्वामी हुए हैं। इसका जो पहला जो ऑप्शन है वह सही है, मतलब यह सही सुमिलित नहीं है। ऋषभदेव का जो प्रतीक था वह गज नहीं था, बल्कि इनका जो प्रतीक था वह बैल था।
बाकी आपका संभवनाथ का जो प्रतीक था वह अश्व था, अभिनंदन नाथ का जो प्रतीक था वह कप था और सुमतनाथ का जो प्रतीक था वह आपके क्रौंच था। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। पादप किस प्रक्रम में ग्लूकोज निर्मित निर्मित जो है करते हैं? श्वसन, प्रकाश संश्लेषण, निम्नीकरण या खनिज अवशोषण। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान जो है पौधे जो होते हैं वह ग्लूकोज का निर्माण करते हैं। वायुमंडल से CO2 जो है वो पत्तियों द्वारा रंध्र के माध्यम से ली जाती है और बाद में जो है यह ग्लूकोज और स्टार्च बनाने में सहायता प्रदान करती है। तो ग्लूकोज जो बनता है वह प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान बनता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। किस अनुच्छेद के तहत पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? आर्टिकल 226, आर्टिकल 243, आर्टिकल 343 या आर्टिकल 324। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी, आर्टिकल 243 के तहत जो है पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया था और इसका जो उल्लेख है वह संविधान के भाग 9 में इसका उल्लेख है और तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के तहत जो है इसे ग्यारहवीं अनुसूची में जोड़ा गया था और यह आर्टिकल 273 में इसका उल्लेख किया गया है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के तहत जो है ग्यारहवीं अनुसूची में से जोड़ा गया है। यहाँ पर 5 राज्य दिए गए हैं, इनमें आपको बताना है कि भारत राज्य वन रिपोर्ट 2021 अनुसार जो है वन क्षेत्र के संदर्भ में अवरोही क्रम आपको बताना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको बताना है। मध्य प्रदेश, ओडिशा, महाराष्ट्र, अरुणाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़। इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सबसे अधिक जो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में राज्य है वनों के, वह आपका मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश आपका पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर आपका अरुणाचल प्रदेश है, तीसरे स्थान पर छत्तीसगढ़ है और चौथे स्थान पर आपका ओडिशा है और पांचवें स्थान पर आपका महाराष्ट्र है। तो यहाँ पर जो है अवरोही क्रम पूछा जा रहा है, तो सबसे बड़ा पहले रखा जाएगा, फिर इसके बाद अंतिम रखा जाएगा। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। सबसे ज़्यादा जो वन क्षेत्र है भारत में वह मध्य प्रदेश के पास है, दूसरे स्थान पर अरुणाचल प्रदेश है, तीसरे स्थान पर छत्तीसगढ़ है, चौथे स्थान पर उड़ीसा और पांचवें स्थान पर महाराष्ट्र है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। कर्नाटक में वीर शैव आंदोलन के संस्थापक कौन है? वासवन्ना, अप्पार, शंबदार या सुंदरार?
वीर शैव आंदोलन, जिसे लिंगायत आंदोलन नाम से भी जाना जाता है, और इसकी जो स्थापना की थी वो वासवन्ना ने की थी। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। कार्बी आंगलोंग जो पठार है यह किसका विस्तार है? प्रायद्वीपीय पठार, तिब्बत पठार, हिमालय का या शान पठार? तो कार्बी आंगलोंग जो पठार है यह प्रायद्वीपीय पठार का एक विस्तार है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। यहाँ पर एक शान का पठार है, यह आपके म्यांमार में स्थित है। म्यांमार में स्थित है शान का पठार। भारत की सबसे बड़ी अलवणीय झील कौन सी है? वुलर, नल सरोवर, पैंगोंग त्सो या चिल्का? तो भारत की सबसे बड़ी अलवणीय या मीठे पानी झील कह सकते हैं, ये आपकी वुलर झील है और ये आपके जम्मू कश्मीर में स्थित है। बाकी आपका नल सरोवर जो है ये आपके गुजरात में स्थित है। पैंगोंग त्सो ये आपके लद्दाख में स्थित है, लद्दाख में स्थित है और चिल्का आपकी उड़ीसा में स्थित है। और यह खारे पानी की झील है आपकी उड़ीसा, सॉरी उड़ीसा में जो स्थित है आपकी चिल्का वाली झील। और सबसे बड़ी अलवणी झील आपकी है जम्मू कश्मीर में वुलर झील है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मजनू शाह, भवानी पाठक और देवी चौधरानी किससे संबंधित थी? सन्यासी विद्रोह, मुंडा विद्रोह, कूका विद्रोह या मोपला विद्रोह? तो इनका जो संबंध था वह सन्यासी विद्रोह से था। मजनू शाह, भवानी पाठक और और देवी चौधरानी ये जो है सन्यासी विद्रोह के नेता थे। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। और यह जो विद्रोह हुआ था वह बंगाल में आरंभ हुआ था अठारहवीं सदी के अंत में, और यह ब्रिटिश शासन के विरुद्ध आंदोलन किया गया था सन्यासी विद्रोह। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। भारत सौर ऊर्जा के शीर्ष उत्पादक में प्रथम स्थान रखता है। सौर ऊर्जा उत्पादन में राजस्थान पूरे देश में पहला स्थान रखता है। गुजरात के मेहसाणा जिले के मोढेरा गांव को भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया है। भारत ने 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित 500 गीगावाट बिजली की स्थापित क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, लक्ष्य निर्धारित किया है। इसके लिए आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वह सही है। केवल एक और दो, केवल दो और दो, तीन और चार, चाहे केवल एक दो और तीन या एक दो तीन और चार। ये काफ़ी अच्छे लेवल का प्रश्न बनाया गया है, आपकी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना अधिकतम है इसकी। पहला जो स्टेटमेंट वह गलत है। भारत सौर ऊर्जा शीर्ष उत्पादक में प्रथम स्थान नहीं रखता है, बल्कि भारत ने जो है जर्मनी को पीछे छोड़कर चौथे स्थान पर अब हो गया है। और सबसे ज़्यादा जो सौर ऊर्जा उत्पादक देश है वो आपका चाइना है।
दूसरा स्टेटमेंट वो सही है। सौर ऊर्जा उत्पादन में जो है राजस्थान पूरे देश में पहले स्थान पर है। दूसरे स्थान पर आप जान लीजिए आपका गुजरात दूसरे स्थान पर है, गुजरात दूसरे स्थान पर है, पहले स्थान पर आपका राजस्थान है। तीसरा स्टेटमेंट यह भी सही है कि गुजरात के मेहसाणा जिले के मोढेरा गांव को भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित कर दिया गया है। और तीसरा स्टेटमेंट भी सही है, भारत ने वर्ष 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित 500 गीगावाट बिजली की स्थापित क्षमता को प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। इस प्रकार जो है दो तीन चार जो है इसका सही आंसर होगा, जो ऑप्शन बी में दिया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में केंद्र सरकार ने डिजिटल संपत्ति क्रिप्टो करेंसी पर कितना प्रतिशत कर लगाए लगाने का जो है प्रावधान किया है? बीस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, तीस प्रतिशत या चालीस प्रतिशत? तो यह जो कर लगाया जाएगा क्रिप्टो करेंसी पर वो आपका तीस परसेंट लगाया जाएगा। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर चार अभ्यास दिया गया है, इसमें आपको बताना है कौन सही सुमेलित है। मैत्री अभ्यास, संप्रीत, सिम्बैक्स, वज्र प्रहरी। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। मैत्री अभ्यास जो है ये भारत और थाईलैंड के मध्य होता है, ये आपका सही सुमेलित है। संप्रीत अभ्यास ये आपका भारत और बांग्लादेश के मध्य होता है, यह भी आपका सही है। सिम्बैक्स अभ्यास यह भारत और फ्रांस के मध्य नहीं होता है, यह सही सुमेलित नहीं है, बल्कि सिम्बैक्स अभ्यास जो है यह भारत और सिंगापुर के मध्य होता है, बल्कि यह आपका भारत और सिंगापुर के मध्य होता है। और यह एक नौसैनिक अभ्यास है, यह नौसेना अभ्यास है। और पहली बार इसको वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इसको पहली बार किया गया था अभ्यास, सिम्बैक्स अभ्यास भारत और सिंगापुर के मध्य। अदूत और वज्र प्रहरी जो अभ्यास है यह भारत और यूके के मध्य नहीं होता है, यह भी सही सुमेलित नहीं है। वज्र प्रहरी अभ्यास जो है यह भारत और अमेरिका के मध्य होता है, भारत और अमेरिका के मध्य होता है। और अभी वर्ष 2023 में इसका जो तेरहवां संस्करण आयोजित किया गया था वह आपके हिमाचल प्रदेश में इसका तेरहवां संस्करण आयोजित किया गया था। वज्र प्रहरी का जो भारत और अमेरिका के मध्य आयोजित किया जाता है। इस प्रकार जो है केवल एक और दो है वो आपका सही आंसर है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। हम्पी के खंडहरों को निम्नलिखित में से ईस्ट इंडिया कंपनी के किस ब्रिटिश अधिकारी द्वारा प्रकाश में लाया गया था? Colonel Colin Mackenzie, James Prinsep, William Jones या जेम्स रेनेल? तो इसका जो सही आंसर है वो option A colonel Colin Mackenzie ने जो है हम्पी के खंडहरों को पहली बार प्रकाश में लाया था। और यह जो घटना थी वह वर्ष 1800 में यह घटना घटित हुई थी। और यह भारत के पहले सर्वेयर के रूप में जो है नियुक्त किए गए थे कर्नल कॉलिन मैकेंजी। हम्पी जो है यह विजयनगर की राजधानी है और यह आपके तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है, तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। और वर्तमान में जो है यह कर्नाटक के अंतर्गत आता है, कर्नाटक के अंतर्गत आता है।
यहाँ पर चार राज्य दिया गया है और उसी राज्य के बारे में यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। कर्क रेखा उस राज्य से होकर गुजरती है और यह जो राज्य है उत्तर दक्षिण विस्तार अधिक है इस राज्य का, और इस राज्य की बांग्लादेश और म्यांमार की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है साझा करती है। त्रिपुरा, मिजोरम, नागालैंड या मणिपुर, तो वह आपको राज्य बताना है कौन सा है। तो इसका जो सही आंसर होगा, यह जो विशेषता है यह सभी विशेषता मिजोरम की है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि भारत के कुल आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है और उनमें आपका मिजोरम भी है। और मिजोरम के अतिरिक्त आपका गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, टोटल जो है आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। और इस राज्य का उत्तर दक्षिणी विस्तार जो है वह अधिक है। और त्रिपुरा जो है यह बांग्लादेश और म्यांमार के साथ जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है साझा करता है। आइए हम लोग इसको मैप में देख लेते हैं। यह आपका मिजोरम है और इसकी जो सीमा ये आपका म्यांमार से साझा करता है और ये आपका बांग्लादेश है और यहाँ जो इसकी सीमा सीमा जो है वह बांग्लादेश के साथ भी साझा करता है। और इसका जो है उत्तर और दक्षिण का जो विस्तार है वह अधिक है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, निम्नलिखित में से कौन सा से कार्बन अपरूप विद्युत का सुचालक है? हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन, केवल एक, केवल दो, केवल दो या एक और तीन। कार्बन का जो अपरूप ग्रेफाइट है यह विद्युत का सुचालक है, बाकी आपका हीरा और फ्लोरीन नहीं होता है। तो इसका जो ऑप्शन सी है केवल बी, ग्रेफाइट जो है यह विद्युत का सुचालक होता है और इसे काला सीसा के नाम से भी जाना जाता है। और ग्रेफाइट का उपयोग पेंसिल बनाने में भी किया जाता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। प्रधान यामोत्तर गुजरती है। यहाँ पर चार देश दिया गया है, अल्जीरिया, फ्रांस, नाइजीरिया और पुर्तगाल। इसमें आपको बताना है किन देशों में जो है प्रधान यामोत्तर, जिसे अंतर्राष्ट्रीय देशांतर के नाम से जाना जाता है, आपको बताना है इन किन देशों से जो है गुजरती है। एक और दो, दो और तीन, तीन और चार या एक और तीन। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए अल्जीरिया और फ्रांस से होकर जो है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा गुजरती है। तो इसका जो पहला जो ऑप्शन है ऑप्शन ए वह सही है। विश्व के अल्जीरिया और फ्रांस के अतिरिक्त UK, Spain, Mali, Burkina Faso, Togo, Ghana आदि ऐसे देश हैं जहाँ से अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है वह गुजरती है। नाइजीरिया और पुर्तगाल से नहीं गुजरती है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। भूपर्पटी में कार्बन की मात्रा आपको बतानी है। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। भूपर्पटी में जो कार्बन की जो मात्रा है वह शून्य दशमलव शून्य दो पाँच प्रतिशत है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। अगर प्रश्न यहाँ पे इस प्रकार से पूछा जाता कि भूपर्पटी में किस तत्व की सबसे अधिकता होती है तो आपकी ऑक्सीजन की अधिकता सर्वाधिक होती है। पहले नंबर पर ऑक्सीजन है, दूसरे नंबर पर आपका सिलिकॉन है, सिलिकॉन है और तीसरे नंबर पर आपका एल्यूमिनियम है। और इसमें जो है कार्बन का जो प्रतिशत होता है वो आपका शून्य दशमलव शून्य दो पाँच प्रतिशत होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। भारतीय विज्ञान कांग्रेस के उद्घाटन सत्र के पहले प्रेसिडेंट कौन थे? Sir J C Bose, Homi J Bhabha, Ashutosh Mukherjee या सी वी रमन? भारतीय विज्ञान कांग्रेस का जो उद्घाटन सत्र हुआ था यह आपका 1914 में हुआ था और इसके जो पहले अध्यक्ष जो चुने गए थे वह आशुतोष मुखर्जी चुने गए थे। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और अभी वर्ष 2023 में इसका अधिवेशन हुआ है, 108वां जो अधिवेशन हुआ है वह आपके राष्ट्र संत तुकजो तुक तुकडोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय, वहाँ पर जो है वर्ष 2023 का भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है। और जो पहला पहले जो अध्यक्ष चुने गए थे भारतीय विज्ञान कांग्रेस के, वह आशुतोष मुखर्जी चुने गए थे वर्ष 1914 में। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा था? V A Smith, James Prinsep, William Jones या जेम्स रेनेल? तो इसका जो सही आंसर है वो option A V A Smith ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन जो है कहा था। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि समुद्रगुप्त पूरे जीवन में कभी भी नहीं हारा था और यही कारण है इसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। यहाँ पर चार देश दिया गया है, इनमें से आपको बताना है कौन से देश जो है वो भूमध्य रेखा पर स्थित हैं। ब्रुनेई, कोलंबिया, केन्या और वेनेजुएला। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। भूमध्य रेखा पर Ecuador, Colombia, Brazil, Gabon, Congo गणराज्य, युगांडा, केन्या, मालदीव जैसे देश जो है इस पे स्थित हैं। इनमें आपका कोलंबिया हुआ और केन्या हुआ, यह दो यह दो देश ऐसे हैं जो भूमध्य रेखा पर स्थित हैं। तो दूसरा और तीसरा जो जो ऑप्शन बी में दिया है यह सही है। भूमध्य रेखा पर ब्रुनेई और वेनेजुएला नहीं स्थित है। यहाँ पर आप लोगों को आसानी से समझने के मैप का प्रयोग किया गया है। भूमध्य रेखा ये आपका जीरो डिग्री है। अगर प्रश्न यहाँ पे इस प्रकार से पूछता कि भूमध्य रेखा कुल कितने महाद्वीप से होकर गुजरती है, तो यह टोटल तीन महाद्वीप से होकर गुजरती है।
ये आपका दक्षिण अमेरिका हुआ, ये अफ्रीका हुआ और यह आपका एशिया। तो तीन महाद्वीप से गुजरती है। अगर प्रश्न आयोग इस प्रकार से पूछे कि यह कितने महासागरों से होकर गुजरती है भूमध्य रेखा, तो ये आपके तीन महासागरों से, ये आपका प्रशांत महासागर है, अटलांटिक महासागर है और ये आपका हिंद महासागर है। तो टोटल जो है तीन महासागरों से, तीन महाद्वीपों से यह आपका भूमध्य रेखा गुजरती है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं, जैसे UPSC R O, B O, UPPSC prelim, BPSC सहित कई ग्रुप चलते हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। प्राचीन भारतीय ग्रंथों में वर्णित प्राचीन शहर तक्षशिला के स्थान की पहचान किसके द्वारा की गई थी? Alexander Cunningham, R D Banerjee, John Marshall या दयाराम साहनी? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए अलेक्जेंडर कनिंघम ने तक्षशिला के स्थान की जो है पहचान की थी। और यह जो है शिक्षा का प्रारंभिक हिंदू और बौद्ध धर्म का केंद्र रहा है और यह वर्तमान में पाकिस्तान में है, पाकिस्तान में है। और तक्षशिला में ही जो है चाणक्य ने अर्थशास्त्र की रचना की है। अर्थशास्त्र की जो रचना है वह चाणक्य ने तक्षशिला में ही रहकर की थी। और इसका जो वर्णन है वह फाह्यान और हुएनसांग ने भी किया है तक्षशिला का। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। भारत में महात्मा गांधी की पहली प्रमुख सार्वजनिक उपस्थिति कहाँ दर्ज की गई थी? चंपारण, खेड़ा, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का उद्घाटन या रॉलेट एक्ट में? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन में महात्मा गांधी की भारत में पहली प्रमुख सार्वजनिक उपस्थिति जो है वह दर्ज की गई थी। और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो उद्घाटन किया गया था वह वर्ष 1916 में इसका उद्घाटन किया गया था। और इसका जो उद्घाटन है वह लॉर्ड हार्डिंग ने किया था। बीएचयू का जो उद्घाटन है वह लॉर्ड हार्डिंग ने किया था 1916 में। चंपारण आंदोलन ये आपका 1917 में हुआ है। खेड़ा जो सत्याग्रह हुआ था ये आपके 1918 में हुआ है। रॉलेट एक्ट ये आपके 1919 में आया था। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। यहाँ पर चार राज्य दिए गए हैं। इन राज्यों में आपको बताना है किस राज्य की राज्यसभा में जो सीटों की संख्या जो है सबसे अधिक है। आंध्र प्रदेश, बिहार, राजस्थान या कर्नाटक। प्रश्न आपकी परीक्षा में हमेशा यूपी ही नहीं पूछा जाएगा, बीस से भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। तो राज्यसभा जो सीटों की संख्या है आंध्र प्रदेश में टोटल 11 सीट है, राजस्थान में 10 सीट है, बिहार में राज्यसभा की 16 सीट है और कर्नाटक में टोटल 12 सीट है। तो सबसे अधिक जो सीट है इन ऑप्शनों में वो आपके बिहार में है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि राज्यसभा में टोटल जो है 250 सीट है और इसमें आपके 12 जो सदस्य होते हैं उन्हें राष्ट्रपति मनोनीत मनोनीत करता है।
और राज्यसभा के जो सदस्य का जो कार्यकाल होता है वह टोटल छः साल का होता है। और इसके जो है एक तिहाई जो सदस्य होते हैं वह प्रत्येक दो साल में जो है वह सेवानिवृत्त होते हैं। अगर ओवरऑल पूछा जाए सभी राज्यों में तो सबसे अधिक जो राज्यसभा की सीट है वो आपके यूपी में है और यूपी में टोटल जो है इकतीस सीट है। यहाँ पे बिहार ऑप्शन है तो इसलिए बिहार यहाँ पे सही होगा। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। यहाँ पर चार देश दिया गया है, इन देशों में आपको बताना है कौन स्कैंडिनेवियन देशों के समूह में जो है सम्मिलित नहीं है। डेनमार्क, आयरलैंड, नॉर्वे या स्वीडन। स्कैंडिनेवियन देश देशों के समूह में टोटल जो है पाँच देश शामिल हैं। इनमें आपका स्वीडन है, नॉर्वे है, डेनमार्क है, फिनलैंड है और total Sweden, Norway, Iceland, Finland और डेनमार्क टोटल पाँच देश हैं। इनमें आयरलैंड शामिल नहीं है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कौन समूह में शामिल नहीं है, तो ये आपका आयरलैंड इसमें शामिल नहीं है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज के रूप में कितने राज्य प्रदान किया था? चार, छः, आठ या बारह? तो सेल्यूकस ने जो है चंद्रगुप्त मौर्य को टोटल चार राज्य जो है वह प्रदान किया था। इनमें आपका हेरात, कांधार, काबुल और मकरान टोटल जो है चार राज्य प्रदान किया था। सेल्यूकस की लड़की का नाम हेलन कार्नेलिया था, जिसकी शादी जो है चंद्रगुप्त मौर्य के साथ किए थे। और सेल्यूकस निकेटर ने अपना जो राजदूत था मेगास्थनीज को, इसको चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था, जिसने इंडिका नामक पुस्तक लिखी थी। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। यहाँ पर एक तरफ किताब दी गई है और उसके प्रकार दिया गया है। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। अष्टांग संग्रह की जो पुस्तक है इसकी जो रचना है वह वाग्भट ने की है। दस रूपक की जो रचना है वह आचार्य धनंजय ने किया है। और लीलावती की जो रचना है यह भास्कराचार्य ने किया है। और महाभाष्य जो है यह पतंजलि ने लिखा है। और यह किस प्रकार की पुस्तक उसको आपको सम्मिलित करना है। अष्टांग मार्ग जो पुस्तक है, अष्टांग संग्रह जो पुस्तक है यह आपका एक आयुर्विज्ञान की पुस्तक है। दस रुपये जो पुस्तक है यह आपकी नाट्यशास्त्र पुस्तक है पुस्तक है। लीलावती जो है यह गणित की एक पुस्तक है और महाभाष्य एक व्याकरण की पुस्तक है। इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आप लोग रचनाकार भी नोट करते चलिएगा। अष्टांग संग्रह जो पुस्तक है यह वाग्भट ने लिखी है। दस रूपक पुस्तक आचार्य धनंजय ने लिखी है। लीलावती की रचना भास्कराचार्य ने की है और महाभाष्य की जो रचना है वह पतंजलि ने की है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। यहाँ पर चार देश दिया गया है, इनमें आपको बताना है कौन स्वर्णिम अर्धचंद्र में सम्मिलित किया जाता है। अफगानिस्तान, ईरान, इराक और पाकिस्तान। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। यह जो इनमें जो है तीन देश शामिल हैं और यह अफीम उत्पादक क्षेत्र हैं। इनमें आपका पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है और ईरान, यह तीन देश शामिल हैं, इराक शामिल नहीं है। तो एक, दो और चार, एक, दो और चार ये ऑप्शन डी में दिया गया है। और यह अफीम उत्पादक क्षेत्र आते हैं, इनमें आपका ईरान है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। यहाँ पर एक तरफ देश दिया गया है, दूसरी तरफ आपकी राजधानी दी गई है। इसमें आपको बताना कौन एक सही सुमेलित नहीं है। Finland, Helsinki, Bolivia, La Paz, Ethiopia, Lusaka और यूक्रेन कीव। इसका जो सही आंसर है, इथियोपिया की जो राजधानी वह लुसाका नहीं है बल्कि अदीस अबाबा है। अदीस अबाबा यह इथोपिया की राजधानी है और लुसाका जो राजधानी है ये जाम्बिया की राजधानी है। लुसाका जाम्बिया की राजधानी है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, दूध से दही जमाने में कौन जीवाणु काम आते हैं? इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए लैक्टोबैसिलस जीवाणु जो है ये दूध से दही जमाने में काम आते हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। यहाँ पर चार धातुएं दी गई हैं और उनके लिए जो प्रमुख खाने हैं यहाँ पर आपको सही क्रम का चयन करना है उसके लिए। सोना, तांबा, लोहा और कोयला। और यहाँ पे ऑप्शन है खेतड़ी, कोलार, कुद्रेमुख और झरिया। यहाँ पे जो है एक एक क्रम इसको सजाना है, उसका ये आपको चयन करना है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कोलार जो खान है यह सोना के लिए प्रसिद्ध है, खेतड़ी जो खान है यह तांबा के लिए प्रसिद्ध है, कुद्रेमुख खान ये आपके लोहा के लिए प्रसिद्ध है और झरिया जो खान ये आपके कोयला के लिए प्रसिद्ध है। कोलार जो खान यह कर्नाटक में है, खेतड़ी आपके राजस्थान में है, कुद्रेमुख आपके कर्नाटक में है और झरिया आपके झारखंड में है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। यही प्रश्न आपको सुमिलित करने के लिए आ सकता है और यहाँ पे जो है इस प्रकार का विशेष रूप से प्रश्न बनाया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत पंचायतों में महिलाओं के लिए सीटों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है? आर्टिकल दो सौ तिरालीस बी, आर्टिकल दो सौ तिरालीस सी, आर्टिकल दो सौ तिरालीस डी या आर्टिकल दो सौ तिरालीस ई। तो यह जो प्रावधान किया गया है यह आपके आर्टिकल दो सौ तिरालीस डी के तहत प्रावधान किया गया है कि पंचायतों में महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित की गई हैं और यह जो सीटें हैं ये टोटल एक तिहाई सीटें जो है आरक्षित की गई हैं महिलाओं के लिए और इसका जो लेख है यह आर्टिकल दो सौ तिरालीस डी में किया गया है। वैज्ञानिक वर्गीकरण टेक्सोनॉमी में वर्गीकरण की मूल इकाई क्या होती है? जाति, वंश, गण या वर्ग। तो वर्गीकरण जो मूल इकाई आपकी होती है वह जाति होती है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। जाति, वंश, कुल, गण, वर्ग और इसके बाद अंत में आपका आता है संघ आता है। तो सबसे जो मूल इकाई होती है आपकी जाति होती है।
यहाँ पर एक तरफ सिंचाई परियोजना दी गई है और दूसरी तरफ राज्य दिया गया है। इसमें आपको बताना है कौन कौन जो है कौन युग में सही सुमिलित है। कुंडा परियोजना तमिलनाडु, गिरना परियोजना महाराष्ट्र, पाम्बा परियोजना केरल। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। कुंडा जो परियोजना यह तमिलनाडु में है, गिरना परियोजना महाराष्ट्र में है और पाम्बा परियोजना आपके केरल में है। तो यह जो तीनों परियोजनाएं हैं ये सभी सुमिलित हैं। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस दिया गया है, इसमें आपको बताना कौन सही सुमिलित नहीं है। राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त, शिक्षक दिवस 5 सितंबर, विश्व साक्षरता दिवस 7 सितंबर और राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर। इसका जो सही आंसर है विश्व साक्षरता दिवस यह 7 सितंबर नहीं मनाया जाता बल्कि यह 8 सितंबर को मनाया जाता है। बाकी सभी सुमिलित हैं। राष्ट्रीय खेल दिवस यह मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस के अवसर पर प्रत्येक उनतीस अगस्त को मनाया जाता है और शिक्षक दिवस ये सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है प्रत्येक 5 सितंबर को, और राष्ट्रीय हिंदी दिवस आपके 14 सितंबर को मनाया जाता है। इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। यहाँ पर आपको बताना है चार सागर दिया गया है, इसमें आपको बताना है कौन तीन महाद्वीपों से घिरा हुआ है। लाल सागर, अरब सागर, बेरिंग सागर या भूमध्य सागर। तो ये आपका मैपिंग बेस्ड प्रश्न बनाया गया है। प्रश्न आपकी परीक्षा में इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है। तो तीनों महाद्वीप से जो घिरा आपका सागर है वह आपका भूमध्य सागर है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए हम लोग इसको मैप में देख लेते हैं। यह आपका भूमध्य सागर है जिसे आप इस मैप में यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे। तो यह आपके यूरोप से घिरा है, यह आपके एशिया से घिरा है और यह आपके अफ्रीका से घिरा है। तो तीन महाद्वीपों से घिरा हुआ जो आपका सागर है वो आपका भूमध्य सागर है। तो इसका जो ऑप्शन डी था वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मिश्र धातु सोल्डर जो होती है यह किसके घटक होते हैं? ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। सोल्डर जो होता है यह सीसा और टिन का मिश्रण होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। जिनमें टिन जो होता है वह साठ परसेंट होता है और सीसा का आपका फोर्टी परसेंट होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। निम्नलिखित में से किसने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को सामाजिक बहिष्कार के लक्ष्यों को आगे बढ़ने के लिए लक्ष्य के रूप में माना है? B N Rao, Granville Austin, K C Wheare या रजनी कोठारी। तो ये आपके ग्रानविल ग्रानविले ऑस्टिन ने माना है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को सामाजिक बहिष्कार के लक्ष्यों को आगे बढ़ने के लक्ष्य के रूप में माना है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आप लोग नए राज्यों के गठन और मौजूदा राज्यों की सीमाओं के परिवर्तन के संदर्भ में यहाँ पर चार कथन दिया गया है। पहला जो कथन है, संसद किसी भी राज्य का क्षेत्र बढ़ा सकती है। संसद किसी भी राज्य के क्षेत्र को कम कर सकती है। संसद किसी राज्य की सीमा में परिवर्तन नहीं कर सकती है। संसद किसी राज्य के नाम में परिवर्तन नहीं कर सकती है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है।
केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन और चार या केवल चार। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। संसद जो है किसी भी राज्य का क्षेत्र बढ़ा बढ़ा सकती है और दूसरा स्टेटमेंट भी सही है और उस क्षेत्र को जो है घटा भी सकती है। यह जो पावर होती है यह संसद के पास होती है। यहाँ पर तीसरा और चौथा जो स्टेटमेंट है वह गलत है। संसद किसी भी राज्य की सीमा में परिवर्तन कर सकती है, यहाँ पे नहीं लिखा इसलिए यह जो स्टेटमेंट है वह गलत हो जाएगा। और किसी भी राज्य के नाम में भी परिवर्तन कर सकती है, इसलिए जो है केवल यहाँ पर नहीं पूछा जा रहा है तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी, तीसरा और चौथा जो स्टेटमेंट है वह गलत है। और नए राज्यों गठन संबंधी जो प्रावधान है वह हमारे संविधान के भाग एक में है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हमारे जो आर्टिकल तीन है, आर्टिकल तीन में नए राज्य का निर्माण, वर्तमान राज्यों के क्षेत्र, सीमा व नाम में परिवर्तन करने का जो अधिकार है वह संसद के पास है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। यहाँ पर चार देशों का क्रम दिया गया है, इसमें आपको बताना है भारत का अपने पड़ोसी देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा के विस्तार का आरोही क्रम आपको पहचानना है। चीन, बांग्लादेश, पाकिस्तान और नेपाल दिया है। सबसे जो इन राज्य, इन देशों के अनुसार जो सबसे छोटी जो सीमा लगती है भारत की, उसमें आपका नेपाल है। नेपाल के साथ भारत जो सीमा लगती है वह सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर है। दूसरा जो स्थान है वो आपका पाकिस्तान का है। पाकिस्तान के साथ भारत जो सीमा लगती है वो लगभग तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर लगती है। तीसरे स्थान पर आपका चाइना है। चाइना के साथ भारत जो सीमा लगती है वह तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर की। और बांग्लादेश जो सा, जो सीमा साझा करता है भारत वो लगभग चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है। तो यहाँ पर जो है आरोही क्रम पूछा जा रहा है, इसलिए जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। सबसे पहले नेपाल आएगा, दूसरे स्थान पर आपका पाकिस्तान आएगा, तीसरे स्थान पर चीन और अंतिम में आपका बांग्लादेश आएगा। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत प्रत्येक वित्तीय वर्ष के संबंध में भारत सरकार के अनुमानित प्राप्तियों और व्यय का एक विवरण संसद के समक्ष रखा जाना है? आपको बताना है वह आर्टिकल कौन सा है। यह बात हो रही है बजट की, जिसे संविधान में बजट शब्द का जो प्रयोग है वह संविधान में कहीं पर नहीं किया गया है, वह आपका सिर्फ वित्तीय विवरण के नाम से इसका वर्णन किया गया है। आर्टिकल 110, आर्टिकल 111, आर्टिकल 112 या आर्टिकल 113। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी आर्टिकल 112 जो है यह भारत सरकार के अनुमानित प्राप्तियों और व्यय का एक विवरण होता है जिसे संसद के समक्ष रखा जाता है। और हमारे संविधान में बजट शब्द का कहीं पर भी प्रयोग नहीं किया है, इसके जगह जो है वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का प्रयोग किया गया है। स्वतंत्र भारत का जो प्रथम बजट जो प्रस्तुत किया गया था वह आर के षणमुखम शेट्टी द्वारा प्रस्तुत किया गया था और यह जो है एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक का लेखा जोखा पूरा होता है और इसका जो लेखा आर्टिकल 112 में किया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
यहाँ पर चार देश दिया गया है, इसमें आपको बताना है कौन सा देश जो है न्यू डेवलपमेंट बैंक का संस्थापक सदस्य नहीं है। ब्राजील, कनाडा, रूस या भारत। न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है यह ब्रिक्स द्वारा, ब्रिक्स संस्था द्वारा चलाया जाता है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं ब्रिक्स में टोटल जो है पाँच देश आते हैं। इसमें आपका ब्राज़ील है, रूस है, भारत है, चीन है और दक्षिण अफ्रीका। इसमें आपका कनाडा नहीं है, तो इसलिए जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और और न्यू डेवलपमेंट बैंक की जो स्थापना की गई थी वह आपका 2014 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका जो मुख्यालय है वह शंघाई में इसका मुख्यालय है। शंघाई चीन में इसका मुख्यालय है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत के किस प्रदेश की सीमाएं तीन देशों जिनमें आपका नेपाल है, भूटान है और चीन है, इनके साथ जो है सीमा साझा करता है। आपको बताना है राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, मेघालय या सिक्किम। आप लोग आसानी से समझने के यहाँ पे मैप, मैप का प्रयोग किया गया है। तो यह आपका चाइना है, यह आपका नेपाल है और यह आपका भूटान है। इन तीनों देशों में जो सीमा साझा करता है वह आपका सिक्किम करता है, जो ऑप्शन डी में दिया गया है। इसका जो ऑप्शन, ऑप्शन डी है वह सही है। सिक्किम की जो सीमा साझा करता है वह आपका नेपाल, भूटान और चीन के साथ जो है सीमा साझा करता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। भारत में 21 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? एन आर आई दिवस, राष्ट्रीय युवा दिवस, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस या राष्ट्रीय आतंकवादी विरोधी दिवस। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, प्रत्येक 21 मई को पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की श्रद्धांजलि देने के लिए प्रत्येक 21 मई को राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस माना जाता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। एनआरआई जिसे हम लोग प्रवासी दिवस कहते हैं और यह आपका 9 जनवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय युवा दिवस यह आपका 12 जनवरी को मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर। और राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी जो दिवस है यह आपका 11 मई को मनाया जाता है। यह सभी जो दिवस है यह भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। निम्नलिखित को उनके कार्यान्वयन के कालानुक्रम क्रम में जो है व्यवस्थित करना है। भारतीय कारखाना अधिनियम, vernacular press act, Morley Minto सुधार, कार्नवालिस कोड। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। कार्नवालिस कोड जो है यह सत्रह सौ तिरानवे में आया था। मार्ले मिंटो सुधार ये आपका 1909 में, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आपका अठारह सौ अठहत्तर में और भारतीय कारखाना अधिनियम पहला जो आपका आया था वह अठारह सौ इक्यासी में आया था, अठारह सौ इक्यासी में आया था। तो सबसे पहले जो आएगा वो आपका कार्नवालिस कोड, दूसरे स्थान पर आपका वर्नाक्यूलर एक्ट और तीसरे स्थान पर भारतीय कारखाना अधिनियम और अंतिम में आपका आ जाएगा मार्ले मिंटो सुधार आ जाएगा, जो ऑप्शन ए में दिया गया है।
आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए किस राज्य को विशेष विशेषाधिकार प्रदान करता है? नागालैंड, मिजोरम, सिक्किम या मणिपुर? तो यह विशेष अधिकार जो प्राप्त होता है वह नागालैंड को प्राप्त होता है आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर ए के तहत। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। नागालैंड की जो राजधानी वह आपके कोहिमा है और यह उन्नीस सौ तिरानवे में भारत का सोलहवां राज्य बना था नागालैंड। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। एनसीआर में किस राज्य का क्षेत्र नहीं है? राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में कौन सम्मिलित नहीं है? हरियाणा, पंजाब, राजस्थान या उत्तर प्रदेश? एनसीआर में जो है हरियाणा आता है, राजस्थान आता है, यूपी आता है, परंतु पंजाब नहीं आता। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। हरियाणा के टोटल जो है चौदह डिस्ट्रिक्ट आते हैं, राजस्थान के दो डिस्ट्रिक्ट आते हैं और यूपी के कुल आठ डिस्ट्रिक्ट आते हैं एनसीआर में, और उसमें जो है पंजाब शामिल नहीं है। भारत में केंद्रीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की कुल संख्या से अधिक नहीं होगी। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए केंद्रीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की कुल संख्या। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। और केंद्र में जो है मंत्रियों की जो नियुक्ति है वह राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर कर, करता है और इनका जो कार्यकाल होता है वह प्रसाद पर्यंत तक होता है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक जो है मंत्री अपने पद पर रहता है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो मंत्री होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। एक होता है आपका कैबिनेट मंत्री होता है, दूसरा आपका राज्य मंत्री होता है और तीसरा आपका उप उप मंत्री होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, UPSC prelims, BPSC सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। गोंडवाना लैंड के टूटने का जो क्रम है वह कब प्रारंभ हुआ था? परमियन युग में, जुरासिक युग में, क्रिटेशियन युग में या ट्रियासिक युग में? तो यह टूटना जो प्रारंभ हुआ था वह आपके जुरासिक युग में हुआ था, गोंडवाना लैंड का। पैंजिया जो है यह दो भागों में विभाजित होती है। जो उत्तर वाला भाग था उसे अंगारा लैंड के नाम जाना जाता है, अंगारा लैंड, और दक्षिण वाला जो भाग था वह गोंडवाना लैंड के नाम से जाना जाता है। और यह आपके जुरासिक युग में टूटना प्रारंभ हुआ था। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। इनमें से किसने भारतीय कृषि सेवा शुरू की थी? Lord Curzon, William Bentinck, Lord Minto द्वितीय या लॉर्ड रिपन? तो भारत में जो है भारतीय कृषि सेवा जो शुरू किए थे वह लॉर्ड मिंटो द्वितीय ने किया था और इस इन्होंने जो है 1906 में से शुरू किया था। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है।
मेक इन इंडिया पहल के संदर्भ में यहाँ पर दो, दो स्टेटमेंट दिया गया है। इसे साल 2018 में शुरू किया गया था और इसका जो उद्देश्य है वह नवाचार, नवाचार को बढ़ावा देना है। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। मेक इंडिया जो प्रोग्राम है ये 2018 में शुरू किया गया था, बल्कि 2014 में शुरू किया गया था। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह गलत है। दूसरा जो स्टेटमेंट वह सही है, इसका जो उद्देश्य है वह नवाचार को बढ़ावा देना है, तो इसलिए जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और इसका जो विशेष उद्देश्य है वह 2025 तक विनिर्माण में जो जीडीपी का योगदान वर्तमान में 16% है, इसे बढ़ाकर जो है 25% परसेंट करना इसका जो है मुख्य उद्देश्य है। और ये आपका 2025 तक इसका लक्ष्य रखा गया है। विनिर्माण में जीडीपी का जो योगदान है वह 16% बढ़ाकर 25% करना है मेक इन इंडिया का उद्देश्य है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। यहाँ पर चार राज्य दिया गया है, इसमें आप बताना किस राज्य में विधान परिषद नहीं है। कर्नाटक, तेलंगाना, बिहार, पश्चिम बंगाल। जैसा कि हम लोग जानते हैं वर्तमान में कुल जो है छह राज्यों में विधान परिषद है। इनमें आपका कर्नाटक है, तेलंगाना है, बिहार है, उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है और आंध्र प्रदेश है। इनमें जो है विधान परिषद है। पश्चिम बंगाल में जो है विधान परिषद नहीं है। यहाँ पर चर्चा की जा रही है कि विधान परिषद बनाई जाए, लेकिन वर्तमान में जो है कुल छह राज्यों में विधान परिषद है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। स्वयं का फुल फॉर्म आपको बताना है, इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। स्वयं का जो फुल फॉर्म होता है वह study webs of active learning for young aspiring minds होता है, जो ऑप्शन ए में दिया गया है। और यह शिक्षा नीति के तीन आधारभूत सिद्धांतों, पहुंच, औचित्य और गुणवत्ता को प्राप्त करने के लिए डिजाइन किया गया है स्वयं को। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। इनमें से कौन सा भारत के नागरिक के मौलिक कर्तव्य के रूप में भारत के संविधान में नहीं है? सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और सुधार, वैज्ञानिक स्वभाव और जांच की भावना का विकास करना, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना। जो हमारे भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है वह रूस के संविधान से जोड़ा गया है, जिसे सोवियत संघ के नाम से पहला जाना जाता था। और यह भारत संविधान में स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसे जोड़ा गया था। और वर्तमान में टोटल जो है ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं भारत के, और यह आर्टिकल इक्यावन का में जोड़ा गया है। इसमें आपका सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा है, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और सुधार है, वैज्ञानिक स्वभाव और जांच की भावना का विकास करना भी है, परंतु जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना यह मौलिक कर्तव्य नहीं है। यह आपके आर्टिकल इक्यावन में है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
यहाँ पर चार शहर दिया गया है, इसमें आपको बताना है कौन भारतीय शहर किसी भी नदी के तट पर जो है स्थित नहीं है। आगरा, भागलपुर, भोपाल और कानपुर। आगरा जो है यह यमुना नदी किनारे है, भागलपुर यह गंगा नदी किनारे है, कानपुर भी आपके गंगा नदी किनारे है, परंतु भोपाल जो है यह किसी भी नदी किनारे नहीं है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। झुमरी तलैया और मंदार पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? झारखंड, बिहार, असम या पश्चिम बंगाल? तो यह आपके झारखंड में स्थित है झुमरी तलैया और मंदार पहाड़ी। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। यहाँ पर चार क्षेत्र दिया गया है, इन क्षेत्रों में से आपको बताना है कौन जो है खट्टे फलों का एक महत्वपूर्ण आपूर्ति करता है। भूमध्य रेखीय क्षेत्र, भूमध्य सागरीय क्षेत्र, रेगिस्तानी क्षेत्र या उप आर्द्र क्षेत्र। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह ऑप्शन, ऑप्शन सही है। भूमध्य सागरीय क्षेत्र जो है यह दुनिया के लगभग 60% खट्टे फल की जो है आपूर्ति करता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और आपका भूमध्य रेखीय जो क्षेत्र है यहाँ पर रबर की उत्पादकता होती है। रबर हुआ आपका, कोको हुआ, गन्ना हुआ, चाय, काफ़ी, इन सब की जो उत्पादकता है वह भूमध्य रेखीय क्षेत्र में होती है। और खट्टे फल जो उत्पादित किए जाते हैं वह भूमध्य सागरीय क्षेत्र में किए जाते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। यहाँ पर एक तरफ चोटी दी गई है, दूसरी तरफ पहाड़ी का नाम दिया गया है, उसके साथ आपको मिलान कराना है। अनाईमुडी, डोडाबेट्टा, धूपगढ़ और गुरु शिखर, नीलगिरी, सतपुड़ा, अरावली और अन्नामलाई। अन्नामलाई जो है ये अन्नामुडी ये आपके अन्नामलाई पहाड़ी की ऊंची चोटी है। डोडा बेट्टा जो है यह नीलगिरी पहाड़ी की ऊंची चोटी है। धूपगढ़ जो है आपके सतपुड़ा की है और गुरु शिखर जो है आपके अरावली पर्वत की ऊंची चोटी है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। अनाईमुडी अन्नामलाई की, डोडा बेट्टा नीलगिरी की, धूपगढ़ सतपुड़ा की और गुरु शिखर आपका अरावली पर्वत की ऊंची चोटी है। प्रवाल भित्तियाँ किस क्षेत्र में नहीं पाई जाती हैं? लक्षद्वीप, द्वीप समूह, कच्छ की खाड़ी, मन्नार खाड़ी या कैम्बिक खाड़ी। तो प्रवाल भित्तियाँ जो पाई जाती हैं वह आपके लक्षद्वीप में पाई जाती हैं, द्वीप समूह में, कच्छ की खाड़ी में पाई जाती हैं, मन्नार खाड़ी में पाई जाती हैं, परंतु जो है कैम्बिक खाड़ी में नहीं पाई जाती हैं। यहाँ पर पूछा जा रहा है कहाँ पर नहीं पाई जाती हैं, इसलिए ऑप्शन जो है डी आपका सही हो जाएगा। और कैम्बिक खाड़ी को जो पूर्व नाम था आपका, जो खंभात की खाड़ी के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ पर जो है प्रवाल भित्तियाँ नहीं पाई जाती हैं। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है।
गिन्नी गुणांक या गिन्नी अनुपात एक अर्थव्यवस्था में निम्नलिखित में से किसके माप के संबंध में जो है प्रयोग किया जाता है? मुद्रास्फीति की दर, गरीबी सूचकांक, आय समानता या व्यक्तिगत आय। तो गिन्नी गुणांक का जो प्रयोग किया जाता है अर्थव्यवस्था में, वह आय समानता के लिए जो है इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। वाष्पीकरण की दर कब बढ़ जाती है? सतह क्षेत्रफल की वृद्धि में, आर्द्रता में वृद्धि से, हवा की गति में कमी, तापमान में कमी। जब क्षेत्रफल में वृद्धि होती है तो वाष्पीकरण की जो दर होती है वह बढ़ जाती है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिया गया है। राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश को अपना त्यागपत्र सौंपता है। उपराष्ट्रपति भारत के राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंपता है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। सुप्रीम कोर्ट के एक न्यायाधीश भारत के मुख्य न्यायाधीश को संबोधित करते हुए अपने त्यागपत्र दे सकता है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है सही नहीं है। केवल एक और दो, केवल तीन और चार, केवल एक, दो और तीन, या एक, तीन और चार। इसका जो पहला स्टेटमेंट है वह गलत है। राष्ट्रपति जो है यह भारत के मुख्य न्यायाधीश को अपना त्यागपत्र नहीं सौंपता, बल्कि यह उपराष्ट्रपति को सौंपता है। दूसरा जो स्टेटमेंट है यह भी गलत, यह जो आपका सही है। उपराष्ट्रपति जो है यह भारत के राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंपता है, यह स्टेटमेंट जो है आपका सही है। तीसरा स्टेटमेंट यह गलत है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो कार्यकाल होता है पाँच वर्ष नहीं होता है, बल्कि छः वर्ष होता है। इसका जो, इनका जो कार्यकाल होता है वह छः वर्ष का होता है या पैंसठ वर्ष आयु जो भी पहले हुए। और वर्तमान में जो है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो है आपके वो गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं, गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं। तीसरा जो स्टेटमेंट है वह आपका गलत है। चौथा जो स्टेटमेंट है यह भी आपका गलत है। सुप्रीम कोर्ट का जो न्यायाधीश होते हैं वो जो अपना त्यागपत्र देते हैं वो आपके राष्ट्रपति को देते हैं, राष्ट्रपति को देते हैं। तो यहाँ पर जो है पूछा कौन सा स्टेटमेंट गलत है, तो यहाँ पर पहला गलत है, दूसरा गलत है और चौथा गलत है। पहला, तीसरा, चौथा जो ऑप्शन डी में दिया गया है। इस प्रकार क्वेश्चन क्वेश्चन जो आप लोग परीक्षा में बहुत ध्यान से करिएगा, किसमें नहीं पूछा जा रहा है या सही पूछा जा रहा है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक वास में वनस्पति की आत्मनिर्भर विकास में सही अनुक्रम अवस्था है? इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। एक प्राकृतिक वास में वनस्पति के आत्मनिर्भर विकास का जो सही अनुक्रम होता है वो आपका नग्नता होता है, प्रवासन होता है, प्रतिक्रिया होती है और स्थिरीकरण होता है, जो ऑप्शन सी में दिया गया है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जान लो।
उत्तर प्रदेश की यहाँ पर चार तापीय विद्युत परियोजना दी गई है और उससे संबंधित जो है यहाँ पर चार जिले दिए गए हैं, उनको आपको मिलान करना है। पनकी, परीक्षा, अनपरा, हरदुआगंज, कानपुर, झांसी, सोनभद्र और अलीगढ़। पनकी जो परियोजना ये आपके कानपुर में है, परीक्षा जो परियोजना ये आपके झांसी में है, अनपरा परियोजना सोनभद्र में और हरदुआगंज आपके अलीगढ़ में है। तो इस प्रकार जो है इसका जो पहला ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। वीर बाल दिवस संदर्भ में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, प्रत्येक वर्ष छब्बीस दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। यह पांचवें सिख गुरु अर्जुन सिंह के पुत्रों को श्रद्धांजलि के रूप में मनाया जाता है। यहाँ पर बताना आपको कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों, ना तो एक ना तो दो। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है कि प्रत्येक वर्ष जो है वीर बाल दिवस छब्बीस दिसंबर को मनाया जाएगा। इसका दूसरा स्टेटमेंट यह गलत है। यह जो है पांचवें सिख गुरु अर्जुन देव के पुत्रों को नहीं बल्कि यह दसवें सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह जी की शहादत की स्मृति में जो है मनाया जाता है वीर बाल दिवस, जो आपके छब्बीस दिसंबर को मनाया जाता है। इस प्रकार जो है केवल पहला जो स्टेटमेंट है वो आपका सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। तांबे की खान चुकी कामता नामक जो क्षेत्र है ये किस रेगिस्तान में है? सहारा, आटाकामा, गोबी या गिब्सन? चुकी का माता जो है यह संसार की सबसे बड़ी तांबे की खानों में से एक है और यह आपके आटाकामा रेगिस्तान में पाई जाती है और यह जो क्षेत्र लगता है यह चिली में है, चिली में है। बाकी सहारा जो है आपके अफ्रीका महाद्वीप में है, गोबी ये आपके एशिया में है और गिब्सन ये आपके ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में स्थित है, जैसे ओशनिया के नाम से भी जाना जाता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। ऑपरेशन अमानत किसकी एक पहल है? बीएसएफ की, सीआईएसएफ की, आरपीएफ की या सीआरपीएफ की? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी आरपीएफ की एक पहल है ऑपरेशन अमानत। यात्रियों के खोया हुआ सामान वापस पाने को जो है आसान बनाने के लिए आरपीएफ ने ऑपरेशन अमानत जो है वो शुरू किया है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आठ प्रमुख उद्योगों के सूचकांक में यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। आठ प्रमुख उद्योगों के सूचकांक की गणना वर्तमान में आधार वर्ष के रूप में 2014-15 का उपयोग करके की जाती है। आठ प्रमुख उद्योगों में रिफाइनरी उत्पाद, बिजली, इस्पात, कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, सीमेंट, उर्वरक शामिल हैं। इन प्रमुख उद्योगों में औद्योगिक उत्पादन सूचकांक आईआईपी में शामिल मदों का भार का 50% जो है शामिल है। यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो और तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह गलत है। जो वर्तमान में जो आधार वर्ष जो यूज किया जाता है वह आपका वर्ष 2011-12 यूज किया जाता है, 2011-12 यूज किया जाता है इस सूचकांक के लिए।
और इसका दूसरा स्टेटमेंट सही है। आठ प्रमुख उद्योगों में रिफाइनरी उत्पाद, बिजली, इस्पात, कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, सीमेंट और उर्वरक इसमें शामिल हैं। और यह जो सभी उद्योग दिए गए हैं यह भार के घटते हुए क्रम में दिए गए हैं। सबसे जो भार आता है वो आपका रिफाइनरी उत्पाद आता है, इसके बाद बिजली का आता है, फिर इस्पात का, फिर कोयला का, कच्चा उत्पाद का, कच्चा तेल का, प्राकृतिक गैस, सीमेंट और अंत में आपका उर्वरक क्षेत्र आता है इसके भार के रूप में। यह जो है अवरोही क्रम में दिया गया है। और इसका जो तीसरा स्टेटमेंट यह भी गलत है। इन प्रमुख उद्योगों में औद्योगिक उत्पादन सूचकांक आईआईपी में शामिल मदों का जो भार होता है वह पचास परसेंट नहीं बल्कि यह चालीस में दो सात परसेंट होता है। यह फैक्ट आप लोग नोट कर लीजिएगा। तो इस प्रकार जो है केवल दो सही है जो ऑप्शन ए में दिया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। साहित्य अकादमी पुरस्कारों के संदर्भ में यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। इस पुरस्कार की जो स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। साहित्य अकादमी पुरस्कार अकादमी द्वारा मान्यता प्राप्त किसी भी प्रमुख भारतीय भाषाओं में प्रकाशित साहित्यिक योग्य सबसे उत्कृष्ट पुस्तकों को प्रदान किया जाता है। बद्री नारायण को हिंदी में उनकी कविता संग्रह तुमड़ी के शब्द के लिए प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट है वह सही है। साहित्य अकादमी पुरस्कार जो स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ में की गई थी, परंतु जो पहला पुरस्कार प्रदान किया गया था वह वर्ष 1955 में प्रदान किया गया था। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। और यह है भारत के कुल जो है, जो हमारे संविधान में आठवीं अनुसूची के कुल बाईस भाषा हैं और प्लस दो अन्य भाषा जिनमें आपका अंग्रेजी है और दूसरा आपका राजस्थानी है। टोटल चौबीस भाषाओं में जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया जाता है। यह दूसरा स्टेटमेंट भी इसका सही है। और तीसरा स्टेटमेंट वह भी सही है। दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस का जो दो हज़ार बाईस में जो अवार्ड दिया गया है वह आपका बद्री नारायण को हिंदी में उनकी कविता संग्रह तुमड़ी के शब्द के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया है 2021 वाला, जिसे 2022 में प्रदान किया गया है। और इसमें जो है एक लाख पुरस्कृत राशि दी जाती है, एक लाख रुपए जो है इसकी पुरस्कृत राशि है। तो यह जो तीनों स्टेटमेंट है वो आपके सही है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। टाइग्रे जो क्षेत्र है यह किन देशों के बीच विवादित क्षेत्र है? इरिट्रिया, इथोपिया, सूडान, सोमालिया, चीन, ताइवान या इजराइल और फिलिस्तीन। तो यह जो विवादित क्षेत्र है यह इरिट्रिया और इथोपिया के बीच है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मालाबार अभ्यास में कौन कौन से देश जो है शामिल हुए थे? जापान, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अमेरिका। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। मालाबार का जो है पच्चीसवां संस्करण आयोजित किया गया था प्रशांत महासागर के गुआम तट पर।
और इसमें जो है क्वाड के सभी सदस्य देश जो है शामिल हुए थे। क्वाड के सभी सदस्य देश शामिल हुए थे। और क्वाड में आप लोग जानते हैं कि इसमें जापान है, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अमेरिका है। तो टोटल जो है चारों देश इसमें शामिल हुए थे। मालाबार का जो पच्चीसवां संस्करण आयोजित किया गया था, तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। इसका जो पहला संस्करण आयोजित किया गया था मालाबार का, वह वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में इसका पहला संस्करण आयोजित किया गया था। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पश्चात किस औपनिवेशिक शक्ति के विरुद्ध स्वाधीनता संघर्ष जो है बाद में भी जारी रहा है? फ्रेंच, डच, ब्रिटिश या पुर्तगाली? जैसा कि हम लोग जानते हैं कि पुर्तगालियों ने गोवा को 1961 में जो है आज़ाद किया था, तो इसलिए जो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी पुर्तगाली। यह जो स्वतंत्रता के पश्चात जो है यह सबसे अंतिम में भारत से जो है वापस गए थे। और आने का जो क्रम रहा इनका, सबसे पहले चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा आया था और यह एक पुर्तगाली था। सबसे पहले जो है पुर्तगाली भारत आए भी थे और सबसे अंत में यह भारत से जाते भी हैं। इनके पश्चात आते हैं डच, फिर आपके अंग्रेज आते हैं, फिर आपके डेनमार्क वाले आते हैं और अंत में आपके फ्रेंच आते हैं। यह क्रम भी कई बार पेपर में पूछा गया। सबसे पहले आपका पुर्तगाली, फिर डच, फिर अंग्रेज, फिर डेनमार्क और फिर जो है फ्रेंच आते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पुर्तगाली। आते हैं अगला प्रश्न लोग। जनगणना 2011 के अनुसार यहाँ पर चार राज्य दिए गए हैं, इनमें आपको बताना है किस किस जनसंख्या जो है सर्वाधिक है, गोवा, मिजोरम, मेघालय या सिक्किम। यह बात की जा रही है जनगणना 2011 के अनुसार। मेघालय में जो है टोटल जो जनसंख्या 2011 के अनुसार बात की जाए तो वह आपके तीस लाख तीस लाख लोग हैं। मिजोरम में जो है वह 11 लाख है। गोवा की जो जनसंख्या है वह 14 लाख है और सिक्किम जो जनसंख्या है वो लगभग 6 लाख है। तो सबसे ज़्यादा पूछी जा रही है तो इसलिए आपका मेघालय इसका सही आंसर हो जाएगा। और भारत के किसी भी राज्यों में सबसे जो कम जनसंख्या आपके सिक्किम में है। यह जो प्रश्न कई बार पूछा, पूछा गया है, इसको भी आप लोग नोट कर सकते हैं। तो इसका जो ऑप्शन सी है मेघालय। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। राफेल नडाल 21 ग्रैंड स्लैम जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। यह पुरुष वर्ग में बात की जा रही है। दूसरा जो स्टेटमेंट है, विश्व का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट यूएस ओपन है। फ्रेंच टूर्नामेंट क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। केवल एक सही है, केवल दो और तीन सही है, केवल एक और तीन सही है, एक दो तीन सही है। पहला जो स्टेटमेंट वह सही है। राफेल नडाल जो है 21 ग्रैंड स्लैम जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं और यह जो है पुरुष वर्ग में। बात करते हैं महिला वर्ग में, तो महिला वर्ग में जो सबसे अधिक ग्रैंड स्लैम जीतने वाले खिलाड़ी हैं वो आपके सेरेना विलियम्स हैं। सेरेना विलियम्स जिन्होंने टोटल जो है तेईस ग्रैंड स्लैम जीता है। पुरुष वर्ग में सबसे अधिक ग्रैंड स्लैम इक्कीस जो है राफेल नडाल ने जीता है। दूसरा स्टेटमेंट वह गलत है। विश्व का सबसे पुराना जो टेनिस टूर्नामेंट है वह यूएस ओपन नहीं है, बल्कि यह विंबलडन है।
और इसकी जो शुरुआत हुई है वह अठारह सौ सतहत्तर में इसकी शुरुआत हुई है। तीसरा जो स्टेटमेंट है वह सही है। फ्रेंच जो टूर्नामेंट खेला जाता है ये आपके क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। तो यह जो तीसरा स्टेटमेंट वह सही है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि टेनिस टूर्नामेंट टोटल चार होते हैं। पहला जो आपका है वो आपका विंबलडन है, विंबलडन। दूसरा आपका यूएस ओपन है, तीसरा आपका फ्रेंच ओपन है और चौथा आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन है। विंबलडन जो खेला जाता है ये आपके ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है, ग्रास कोर्ट पर। और इसकी जो शुरुआत हुई है वह अठारह सौ सतहत्तर में इसकी शुरुआत हुई है और सबसे यह पुराना, सबसे पुराना जो है टेनिस टूर्नामेंट है। यूएस ओपन की जो शुरुआत हुई है वो आपका अठारह सौ इक्यासी में हुई है और इसे जो है हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। इसके बाद फ्रेंच ओपन है। फ्रेंच ओपन जो शुरुआत हुई है वह अठारह सौ इक्यानवे में शुरुआत हुई है और इसे क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। कई बार परीक्षाओं में यहाँ से प्रश्न पूछता है यह किस जो है मैदान पर खेला जाता है। इसके आपका ग्रास कोर्ट हुआ, हार्ड कोर्ट हुआ, क्ले कोर्ट हुआ, यहाँ पर आपको प्रश्न यहाँ से पूछता रहता है आयोग। और अंत में आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन आता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन जो शुरुआत हुई है वह 1905 में इसकी शुरुआत हुई है और यह भी आपका हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। तो सबसे नया आपका विंबलडन जिसकी शुरुआत अठारह सौ सतहत्तर में और सबसे नया आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन जिसकी शुरुआत 1905 में हुई है। तो इस प्रकार जो है इसका जो पहला और तीसरा है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर युग्म दिया गया है प्राणियों का, इनमें आपको बताना है किसका जो है रक्त वह गर्म रक्त है। मगरमच्छ और शुतुरमुर्ग, हैगफिश, डॉगफिश, कछुआ तथा शुतुरमुर्ग या मोर तथा ऊंट। गर्म रक्त वाले प्राणियों की पहचान करनी है आपको। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, मोर और ऊंट का जो रक्त होता है वह गर्म रक्त होता है। गर्म रक्त वाले जानवर वे होते हैं जो अपने शरीर को जो है गर्म बना सकते हैं और उनमें जो आपका मोर आता है और ऊंट आता है। अगर ओवरऑल देखा जाए तो पक्षी और स्तनधारी जो है वह प्रायः गर्म रक्त वाले प्राणियों में आते हैं। और जो ठंडे रक्त वाले जो प्राणी होते हैं उनमें आपका मछली हुआ, सरीसृप हुआ, उभयचर हुआ, ये सभी जो है ठंडे रक्त वाले प्राणी प्रायः होते हैं। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ UPSC R O, B O, UPPSC prelims, BPSC सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। ब्रिटिश सरकार द्वारा दामिन ई कोह का निर्माण निम्नलिखित में से किस समुदाय को बसाने के लिए किया गया था? संथाल, मुंडा, ओरोन्स या सोरा? तो इसका जो सही आंसर है, संथाल समुदाय को बसाने के लिए ब्रिटिश सरकार ने दामिन ई कोह का निर्माण किया था। और यह जो है झारखंड के राजमहल पहाड़ियाँ हैं, उनके आसपास के क्षेत्रों में जो है संथालों को दिया गया था और उसे दामिन ई कोह कहा जाता था। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। और राजमहल की जो पहाड़ियाँ हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं झारखंड में है, इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है।
1990 में अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किस आयोग के संसद पर किया गया था? पुंछी आयोग, सरकारी आयोग, राजमन्नार आयोग या मुंगेरी लाल आयोग? तो सरकारिया आयोग की संस्तुति पर जो है 1990 में अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई थी। और सरकारिया आयोग का जो गठन किया गया था वह उन्नीस सौ तिरपन में इसका गठन किया गया था और बाद में जो है इस आयोग ने 1988 में अपनी रिपोर्ट सबमिट की थी और इसी के संस्तुत पर अंतर्राज्यीय परिषद की जो स्थापना है वह वर्ष 1990 में की गई थी। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय जो है डंका शाह के नाम से किसे जाना जाता था? शाहमल, मौलवी अहमदुल्ला शाह, नाना साहेब या तात्या टोपे? तो डंका शाह के नाम से मौलवी अहमदुल्ला शाह को जो है जाना जाता था और इन्होंने विद्रोह का नेतृत्व जो है यह फैजाबाद से किया था, फैजाबाद से इसका नेतृत्व किया था। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा तात्या टोपे ने कहाँ से जो है नेतृत्व किया था अठारह सत्तावन के विद्रोह में। इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग, किसी न्यायालय या न्यायाधिकरण के आदेश को रद्द करने के लिए कौन सा रिट जारी की जाती है? परमादेश, परिषेध, अधिकार परीक्षा या उत्प्रेषण? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी उत्प्रेषण जो है रिट जारी की जाती है। किसी वरिष्ठ न्यायालय द्वारा किसी अधीनस्थ न्यायालय जो अपनी अधिकारिता का उल्लंघन करता है तो उसको रोकने के लिए उत्प्रेषण रिट जो है वो जारी की जाती है। जैसा कि हम लोग जानते हैं टोटल रिट जो है वो पाँच होती है। इनमें आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, उत्प्रेषण, प्रतिषेध, अधिकार, अधिकार परीक्षा, तो टोटल जो है पाँच रिट जारी की जाती है जिनमें उत्प्रेषण का प्रयोग किया जाता है किसी न्यायालय अथवा न्यायाधिकरण के आदेश को रद्द करने के लिए। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, यहाँ पर एक तरफ देश दिया गया है, दूसरी तरफ जो है औद्योगिक क्षेत्र दिया गया है। इनमें आपको बताना है कौन सही सुमेलित नहीं है। यूपीपीएससी आयोग में जो है सबसे पसंदीदा प्रश्नों में यह प्रश्न है, चाहे आपका आरओ देख लीजिए, बीओ देख लीजिए, चाहे यूपीपीएससी प्रीलिम देख लीजिए, सब में यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिलता है। लोरेन औद्योगिक क्षेत्र अमेरिका, रूर औद्योगिक क्षेत्र जर्मनी, ब्रिस्टल औद्योगिक क्षेत्र इंग्लैंड, सैक्सोनी औद्योगिक क्षेत्र जो है जर्मनी। इसमें जो है जो सही सुमिलित नहीं है वो आपका लॉरेन औद्योगिक क्षेत्र अमेरिका में नहीं है बल्कि यह फ्रांस में है, फ्रांस में है। बाकी आपका रूर औद्योगिक क्षेत्र आपके जर्मनी में है, ब्रिस्टल औद्योगिक क्षेत्र आपका इंग्लैंड में है, सैक्सोनी औद्योगिक क्षेत्र आपके जर्मनी में है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए, यह जो आपका सही सुमिलित नहीं है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फूले, पेरियार, बी आर अंबेडकर या एम के करुणानिधि? तो इसकी जो स्थापना की थी वह बी आर अंबेडकर जी ने इसकी स्थापना की थी, अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ की। और यह जो स्थापना किए थे यह उन्नीस सौ बयालीस में इसकी स्थापना किए थे। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग, यहाँ पर चार भारतीय दिए गए हैं, इनमें आपको बताना है पहला पुलित्जर पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? अरुंधति राय, गोविंद बिहारी लाल, विजय शेषाद्रि या झुम्पा लाहिड़ी। तो इसका जो सही आंसर है गोविंद बिहारी लाल जो है पहले भारतीय थे जिन्हें पुलित्जर पुरस्कार प्राप्त हुआ था। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पुलित्जर पुरस्कार जो है यह स्पेशल पत्रकारिता क्षेत्र में दिया जाता है और इन्हें जो है पुरस्कार वर्ष उन्नीस सैंतीस में प्राप्त प्राप्त हुआ था। इसके बाद विजय शेषाद्रि जो है इन्हें जो अवार्ड मिला था वो 2014 मिला था। झुम्पा लाहिड़ी को जो यह अवार्ड प्राप्त हुआ था वो वर्ष 2000 में प्राप्त हुआ था। यह भी फैक्ट आप लोग नोट कर लीजिए। और पुलित्जर पुरस्कार जो है यह पत्रकारिता में दिया जाता है, पत्रकारिता में दिया जाता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। जॉन मेनार्ड कीन्स के अनुसार रोजगार निर्भर करता है समग्र मांग पर, समग्र पूर्ति पर, प्रभावी मांग पर या ब्याज की दर पर। किसी देश में रोजगार की मात्रा वस्तुओं और सेवाओं के लिए लोगों की प्रभावी मांग के स्तर पर निर्भर करता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। जॉन मेनार्ड कीन्स के अनुसार इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। यहाँ पर चार देश दिए गए हैं, इनमें आपको बताना है दक्षिणी चीन समुद्र विवाद में कौन देश शामिल है? चीन, वियतनाम, मलेशिया, इंडोनेशिया। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। दक्षिणी चीन सागर में जो विवाद है उन देशों में आपका चीन है, ताइवान है, फिलीपींस है, ब्रुनेई है, मलेशिया है, वियतनाम, ये सभी देश जो है इसमें शामिल है। यहाँ पर जो है इंडोनेशिया शामिल नहीं है, बाकी चीन है, वियतनाम और मलेशिया है। एक दो तीन, एक दो तीन आपका सी में है, इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। और इसके जो विवाद का कारण यह है क्योंकि इस क्षेत्र में प्राकृतिक तेल व गैस होने का जो है अनुमान लगाया गया है और यह आपका पश्चिमी प्रशांत महासागर में स्थित है। आइए हम लोग मैप के सहारे से देख लेते हैं। यह जो क्षेत्र है और इसमें आपका चीन, ताइवान, फिलीपींस, ब्रुनेई, मलेशिया और वियतनाम जो है इस विवादित क्षेत्र में शामिल है और यह आपका पश्चिमी प्रशांत महासागर में जो है स्थित है, दक्षिणी चीन सागर। आते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंगक मुख्य रूप से पाचक एंजाइमों के संग्रहागार की तरह कार्य करता है? डेस्मोसोम, राइबोसोम, लाइसोसोम या धानी। तो यह जो कार्य करता है आपका लाइसोसोम कार्य करता है, मुख्य रूप से पाचक एंजाइमों के संग्रहागार की तरह। और लाइसोसोम की जो खोज है वो डी डुबे ने डी डुबे ने वर्ष 1955 में की थी। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। और इसे जो है कोशिका के आत्मघातक जो है थैली के रूप में भी जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा जीव पोषण की मृत जीविक विधि पर निर्भर होता है? एगेरिकस, यूलोथ्रिक्स, रिक्सिया या क्लैडोफोरा।
इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। एगैरिकस, जिसे हम लोग मशरूम के रूप से सामान्य रूप से जानते हैं, यह जो है पोषण की मृत जैविक विधि पर निर्भर करता है और इसका जो पोषण होता है वह क्षययुक्त नम पत्तियां हैं, नम मृत लकड़ियां होती हैं, कुछ बेकार सड़े हुए अवशेष पदार्थों जो है इसका पोषण होता है एगैरिकस का। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई के संदर्भ में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। यह भारत सरकार के एक वैधानिक आयोग है। आयोग के जो सदस्यों की नियुक्ति है वह केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है। केवल एक, केवल दो, दोनों, ना तो एक ना ही दो। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जो है यह भारत सरकार का एक वैधानिक आयोग है और इसका जो गठन किया गया था वह प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 के तहत जो है इसका गठन किया गया था वर्ष 2009 में। और इसका दूसरा स्टेटमेंट यह भी सही है। आयोग के सदस्यों की जो नियुक्ति है वह केंद्र सरकार करते हैं। इनमें जो है एक अध्यक्ष होते हैं और छः जो है अन्य सदस्य होते हैं, अन्य सदस्य होते हैं और इनकी जो नियुक्ति है वह केंद्र सरकार करती है। वर्तमान में जो है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के जो कार्यवाहक अध्यक्ष हैं वह संगीता वर्मा जी हैं। संगीता वर्मा कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में जो चुनी गई हैं। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। दोनों जो स्टेटमेंट वो आपका सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर दक्षिण अफ्रीका के चार देश दिए गए हैं, इनमें आपको बताना है किससे होकर जो है मकर रेखा नहीं गुजरती है। चिली, बोलिविया, पराग्वे या ब्राजील। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा कहा जाता है और यह जो है दक्षिण अफ्रीका के चार देशों से होकर गुजरती है, जिनमें आपका चिली शामिल है, पराग्वे शामिल है, ब्राजील शामिल है और अर्जेंटीना। तो टोटल जो है चार देश हैं जो दक्षिण दक्षिण अमेरिका के, जिनसे मकर मकर रेखा जो है वो गुजरती है, बोलिविया से नहीं गुजरती। इसलिए जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। मकर रेखा जो है वह कुल तीन महाद्वीपों से गुजरती है, जिनमें आपका दक्षिण अमेरिका हुआ, अफ्रीका हुआ और ऑस्ट्रेलिया। तो टोटल जो है तीन महाद्वीपों से होकर गुजरती है मकर रेखा और पूरे विश्व के टोटल जो है दस देशों से गुजरती है। अगर यही प्रश्न पूछता कितने महासागरों से गुजरती है, तो टोटल जो है तीन महासागर से गुजरती है मकर रेखा। और इन महासागरों का नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कौन से ऐसे महासागर है जहाँ से मकर रेखा होकर गुजरती है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद।